चलिए, जय हिंद दोस्तों। तो आज की हमारी क्लास कल से कंटिन्यू करना है हम लोगों को। कल जो हम लोगों ने पढ़ा था उसे कंटिन्यू करेंगे। तो हम लोगों ने कल क्या पढ़ा था मैं आपको इन शॉर्ट बता देता हूँ पूरा का पूरा। हमने सबसे पहला पार्ट एप्लीकेबिलिटी की बात की थी कि हर वो कंपनी, कंपनी ठीक है, जो लिस्टेड है anywhere around the year, around the world, anywhere around the world during the financial year, वो चाहे डेट हो या इक्विटी हो, चाहे वो डेट हो या इक्विटी हो, एनीवेयर अराउंड द वर्ल्ड या in the process of being listed हो, जो मैंने कल बात नहीं की थी, छूट गई थी मेरी तरफ से लाइन कि आपने लिस्टिंग के लिए अप्लाई कर दिया है तो वो भी ठीक है, तो आपको Ind AS applicable है या फिर और, ठीक है, दोनों में से कोई भी कंडीशन सेटिस्फाई हुई तो चलेगा। आप का नेटवर्थ, नेटवर्थ 250 करोड़ या उसके ऊपर है तो आपको Ind AS applicable है, ठीक है। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो आपकी होल्डिंग, सब्सिडियरी, एसोसिएट, जेवी को भी Ind AS applicable है, ठीक है। अगर आपको Ind AS ये दो कंडीशंस के कारण नहीं लगा, लिस्टिंग और 250 करोड़ के कारण, पर आप उसके होल्डिंग थे या सब्सिडियरी थे उसके कारण आपको Ind AS लग गया, तो आपके कारण आपकी होल्डिंग, सब्सिडियरी, एसोसिएट, जेवी को अभी Ind AS नहीं लगने वाला है, ठीक है, इतना ध्यान में रखना। इसके अलावा आ, फिर हम लोगों ने ये तो एप्लीकेबिलिटी की बात हुई थी। इसके बाद में हम लोग करंट नॉन करंट बाइफर्केशन के बारे में बात कर रहे थे बैलेंस शीट के अंदर में। बैलेंस शीट के अंदर में जब हम लोग करंट नॉन करंट बाइफर्केशन की बात करते हैं तो हमने सिर्फ एसेट साइड पढ़ा था, जिसके अंदर में हमने चार कंडीशन देखी थी। एक, जिस दिन वो एसेट हमारे बुक्स में आया, डेटर, रॉ मटेरियल जो भी है, उसके ऑपरेटिंग साइकिल तक, जो भी उसका ऑपरेटिंग साइकिल का पीरियड है वो ऑपरेटिंग साइकिल तक अगर आ, मतलब वो पैसा रियलाइज हो जाता है या फिर वो एसेट कंज्यूम हो जाता है तो फिर वो करंट है, अदरवाइज वो नॉन करंट है। या फिर रिपोर्टिंग डेट से, ठीक है, पहला वाला क्या बोला मैंने, जिस दिन वो एसेट आपके बुक्स में अकाउंट हुआ है। दूसरा रिपोर्टिंग डेट से, रिपोर्टिंग डेट से 12 महीने के अंदर अंदर अगर वो रियलाइज हो जाता है तो फिर वो करंट है, अदरवाइज वो नॉन करंट है। हर रिपोर्टिंग डेट के ऊपर चेक करेंगे 12 महीने का पीरियड। ये पहला कंडीशन, पहले दो कंडीशन हो गए। तीसरा, finish goods always current, finish good, हाँ रॉ मटेरियल की बात नहीं कर रहा हूँ, फिनिश गुड्स ऑलवेज करंट। चौथा, cash and cash equivalent is always current, ठीक है। पर अगर ये कैश एंड कैश इक्विवेलेंट के ऊपर आपने कोई रेस्ट्रिक्शन लगा दिया है because of some liability, आप इस कैश एंड कैश इक्विवेलेंट को एक्सचेंज नहीं कर सकते किसी लाइबिलिटी के अगेंस्ट, सेटल नहीं कर सकते किसी लाइबिलिटी के अगेंस्ट, ठीक है। एफडी अगेंस्ट बीजी मैंने आपको बोला था, बैंक गारंटी के अगेंस्ट आपने एफडी लेके रखा है 12 महीने तक, रिपोर्टिंग डेट से 12 महीने तक के, तो फिर वो करंट नहीं रहेगा, उस केस में वो नॉन करंट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक के हम लोगों का कल डिस्कशन हुआ था, आज हम कंटिन्यू करते हैं।
टीचमेंट का लेक्चर कंप्यूटर पे चलता है। हाँ, टीचमेंट की अपनी खुद की वेबसाइट है सचिन जी, आप जाके चेक कर सकते हैं, उसके ऊपर चलेगा, यानी वेबसाइट के थ्रू चलेगा, ठीक है। हेलो चंद्रा जी, तो चलिए शुरू करते हैं। किसी को कुछ पूछना है तो बताइए, किसी को यहाँ तक के कोई सवाल है तो पूछ सकते हैं, नहीं तो हम आगे कंटिन्यू करते हैं। हम जा रहे हैं लाइबिलिटी की तरफ। एक मिनट, इसे क्या हुआ? हम्म, sorry, chapter one concept of framework under Ind AS करना है आप लोगों को, तो पढ़ना पड़ेगा सचिन जी, मैं नहीं कराने वाला हूँ वो चैप्टर, ठीक है। गुड मॉर्निंग मिलन जी। चलिए लाइबिलिटी की अगर हम बात करें तो पहला point settlement of liability in normal operating cycle. Normal operating cycle के अंदर ही सेटल होना चाहिए, ये कहानी हम लोगों ने देखी थी, बराबर। जो एसेट्स में होता है वैसा का वैसा ही सेम है। या फिर twelve months from reporting period, twelve months from reporting period, तो A condition C condition same ही है, twelve months from reporting date, ठीक है। इसमें मुझे कुछ पढ़ाने की जरूरत नहीं है, एसेट सही था। अब आप बी वाला पॉइंट देखिए, it hold the liability primarily for the purpose of trading. आप लाइबिलिटी को ट्रेडिंग पर्पस के लिए क्यों होल्ड करेंगे? मतलब मुझे फिनिश गुड्स तो समझ में आता है, ठीक है। It hold the liability, liability आपके बुक्स में दिख रही है प्राइमरीली फॉर ट्रेडिंग, हम लाइबिलिटी में ट्रेड करते हैं, मतलब ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है। कोई एग्जाम्पल है आप लोगों के पास, कुछ बता सकते हैं आप लोग इसका कोई एग्जाम्पल जो आप लोगों के दिमाग में आ रहा हो? एनीवन ट्राई कीजिए। और सर टू वे कम्युनिकेशन रखिए, सिर्फ मैं बोलता रहूँगा मज़ा नहीं आएगा यार, सुबह सुबह वरना सो जाओगे, रात को बारह बजे तक के ऑडिट करोगे, सुबह मेरी क्लास में आओगे तो सो जाओगे, इसीलिए खुद भी कुछ ना कुछ जवाब दीजिए। क्या लगता है? It hold the liability primarily for trading. Asset तो होता है, फिनिश गुड्स हम लोग ट्रेडिंग के लिए होल्ड करते हैं। यार लाइबिलिटी कौन सी ऐसी होती है जो हम लोग ट्रेडिंग पर्पस के लिए होल्ड करते हैं? ये कौन सी लाइबिलिटी की बात कर रहा है? बताइए बताइए क्या लग रहा है? डेरिवेटिव्स, ठीक है, मिलिंद जी का भी कहना है डेरिवेटिव्स, रितेश जी का भी कहना है डेरिवेटिव्स। हाँ डेरिवेटिव्स होते हैं, बराबर बोल रहे हैं आप लोग, इसमें डेरिवेटिव्स भी आते हैं, इसके अंदर बैंक ओडी भी आता है, बैंक ओवरड्राफ्ट। वैसे बैंक ओवरड्राफ्ट आगे जाके हम लोग देखेंगे कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की डेफिनेशन में आ गया, पर वो एसेट के लिए बात कर रहा था वहाँ, यहाँ लाइबिलिटी के लिए बात कर रहा है। Bank OD is something that is held for trading, इसीलिए वो भी यहाँ पे कवर हो गया। अब डी पॉइंट पे ध्यान दीजिए, डी पॉइंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट बनता है क्योंकि इसके ऊपर तीन क्वेश्चन इंस्टीट्यूट की तरफ से फ्रेम किए हुए हैं और तीनों क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं, तो ये वाला ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। चलिए, गुड मॉर्निंग पारस जी, राधे राधे Shubham ji. It does not have an unconditional right, आपके पास अनकंडीशनल राइट नहीं है, ठीक है, to defer the settlement for at least 12 months from reporting date. Reporting date से किसी भी लायबिलिटी को डेफर करने का अनकंडीशनल राइट आपके पास नहीं है। यानी इन शॉर्ट इसको ऐसे पढ़िए कि अगर मेरे पास अनकंडीशनल राइट आ जाता है कि मैं लायबिलिटी को डेफर कर सकता हूं बियॉन्ड 12 मंथ्स, कहां से? रिपोर्टिंग डेट से। रिपोर्टिंग डेट से 12 मंथ्स के बियॉन्ड डेफर कर सकता हूं विदाउट एनी कंडीशन, अनकंडीशनली, ठीक है। तो ये लायबिलिटी को उस केस में मैंने भले ही डेफर किया हो या नहीं किया हो, उस लायबिलिटी को ऐसे केस के अंदर में हम लोग नॉन करंट बोल देंगे, करंट नहीं बोलेंगे, ठीक है। करंट बोलने के लिए आपके पास राइट नहीं होना चाहिए, करंट राइट नहीं होना चाहिए, ऐसा ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलो let's try to understand this point. देखिए, आपने मुझे लोन दिया, ठीक है, लोन दिया है आपने 11 महीने के लिए, मुझे आपको ये लोन रीपे करना है, बराबर है। आप एसेट होल्डर हो और मैं लायबिलिटी होल्डर हूं, ठीक है। ये ट्रांजैक्शन हमने 31 मार्च 2021 को किया था। आपके लिए हमने कल जो पढ़ा उसके हिसाब से आपके लिए ये लोन, आ, करंट है कि नॉन करंट, जरा आंसर कीजिए, तब तक के मैं मेरी तरफ से बोलता हूं, तब तक के मैं मेरी तरफ से बोलता हूं, ठीक है। इसमें आपने डेफर करने का राइट डाल दिया, आपने इसमें डेफर करने का राइट डाल दिया कि मैं इसे और 4 महीने से डेफर कर सकता हूं। वो 4 महीने डेफर करने के लिए आप मुझे कोई इंटरेस्ट चार्ज नहीं करेंगे, वो डेफर करने का राइट मेरे हाथ में है और मेरे डिस्क्रिप्शन पे कि मुझे करना है तो मैं उसे डेफर करूंगा, नहीं तो मुझे नहीं करना। मतलब क्या हुआ कि आप, मैंने 31 मार्च को लोन ले लिया आपसे, 11 महीने के लिए लोन लिया है, 11 महीने बाद लौटाना है। अगर मैं 11 महीने बाद नहीं लौटा पाया तो 4 महीने और मैं उसे एक्सटेंड कर सकता हूं, आप मुझे उसके लिए कोई इंटरेस्ट चार्ज नहीं करेंगे। मतलब अब मेरे पास एक ऑप्शन आ गया जो अनकंडीशनल है, अनकंडीशनल है, जिसे मैं डेफर कर सकता हूं beyond 12 months from reporting date. 31 March को 11 महीने का लोन लिया गया था, मैं और 4 महीने डेफर कर सकता हूं, यानी 12 मंथ्स बियॉन्ड रिपोर्टिंग डेट मैं इसे एक्सटेंड कर सकता हूं। मुद्दा समझ में आ रहा है आप लोगों को? ठीक है, पूरा का पूरा क्वेश्चन क्लियर होगा।
मेरे लिए ये करंट है या नॉन करंट, सोच समझ के देखिएगा। ये वाला जो आखिरी वाला पॉइंट है ना डी, अगर आप खुद इंटरप्रेट कर लेंगे तो आप इसका आंसर दे देंगे। मेरे पास, मैं लाइबिलिटी होल्डर हूं, मेरे पास अनकंडीशनल राइट नहीं होना चाहिए to defer beyond 12 months from reporting date. तो अगर आ जाता है मेरे पास अनकंडीशनल राइट तो ये नॉन करंट हो गया। ये क्वेश्चन आपके सामने है, मेरे लिए करंट है या नॉन करंट, सोच समझ के बताइएगा। तो मिलिंद जी, पारस जी, आपने नॉन करंट का क्यों नॉन करंट क्यों? 11 महीने के लिए लोन अगर दिया हुआ है, 11 महीने रिपोर्टिंग डेट से, तो ये तो करंट ही हुआ ना। आप लोग नॉन करंट क्यों बोल रहे थे? <clears throat> चलो, without defer current, with defer non current. तो रितेश जी ने एसेट को दो एंगल से बोला है, सर अगर डेफर करने का राइट है तो ये नॉन करंट है, और अगर डेफर करने का राइट नहीं है तो ये करंट है। चलिए अभी फिलहाल डेफर के बारे में मैं थोड़ी देर में आऊँगा, उस पॉइंट के ऊपर, डेफर करने वाले पॉइंट के ऊपर थोड़ी देर में आऊँगा मैं, ठीक है। Unconditional right to defer, so non current. Sumit Sarda के लिए ये नॉन करंट हो गया, ये आप लोगों को समझना बहुत जरूरी है। Sumit Sarda के लिए ये नॉन करंट हो गया। देखो Sumit Sarda को वैसे तो थर्टी फर्स्ट मार्च से 11 महीने के अंदर पैसे देने थे, बराबर है, तो करंट हो गया। पर अब Sumit Sarda के पास डेफर करने का राइट है, ठीक है। डेफिनेशन समझ जाइए, वहां पे लिखे हुए पॉइंट समझ जाइए, खुद सोचिए भाई, खुद को Sumit Sarda की जगह पर रख के देखिए। मैं अगर आपको लाइबिलिटी होल्डर बना देता हूं, आपको 11 महीने में लोन रिपे करना और आपके पास ऑप्शन है, आप चाहें तो इसे और 4 महीने एक्सटेंड कर सकते हैं और वो 4 महीने के ऊपर कोई कंडीशन अटैच नहीं है। तो यार सीधी बात है कि मैं बोल सकता हूं कि आपने लोन बेसिकली ये 11 प्लस 4 15 महीने के लिए लिया है, कोई कंडीशन ही नहीं है। बोलने की बातें हैं कि 11 महीने के अंदर लौटा दो, नहीं तो 15 महीने के अंदर लौटा देना। अरे ये तो बहुत क्लियर कट विजिबल है कि 15 महीने में आपको पैसा लौटाना है, है ना। मुद्दा समझ में आ रहा है यहाँ पे। तो अगर आपको लग रहा है कि 15 मंथ्स के अंदर अंदर पैसा लौटाना है तो आपके लिए क्या हुआ, नॉन करंट हो गया ना। मुद्दा समझ में आया? इसको ऐसे देखिए, उस पॉइंट से अगर पढ़ेंगे तो और कंफ्यूज होते रहेंगे, उस पॉइंट में डालने की कोशिश करेंगे क्योंकि यहाँ लैंग्वेज उल्टी है। आपके पास अनकंडीशनल राइट नहीं होना चाहिए तो करंट है, है ना। आपके पास अनकंडीशनल राइट है तो ये नॉन करंट है, है ना। तो ये अभी कंफ्यूजिंग लगता है, पर अब आप इस एंगल से सोचिए कि यार अगर कोई कंडीशन है ही नहीं तो इन शॉर्ट क्वेश्चन तो ये बोलना चाहता है कि आपको पैसा 15 महीने में लौटाना है, तो अगर 15 महीने में लौटाना है तो ये तो नॉन करंट हो गया ना। ऐसे सोचिए, समझ में आ रहा है? बताइए, किसी को भी कुछ पूछना है इससे रिलेटेड बताइए। आपके एंगल से, यहां पे एसेट के एंगल से हम थोड़ी देर बाद आएंगे। अब लाइबिलिटी के एंगल से बताइए आप लोगों को क्या समझ में आया? नॉन करंट है, ये क्लियर है कि किसी तरह की कोई दिक्कत है? बताइए, नॉन करंट समझने में किसी को कोई दिक्कत? सॉरी सॉरी एक मिनट रुकिए।
नहीं समझ में आया क्या? अभी किसी का कोई जवाब नहीं आ रहा। ठीक है, मिलिंद जी को क्लियर है, बाकी लोगों को डाउट है लगता। अच्छा देखो, इसी एग्जांपल में थोड़ा सा और एक एक कंडीशन डाल देते हैं अपन। सपोज कीजिए कि आप डेफर कर सकते हैं पर इंटरेस्ट लगना पड़ेगा सुमित को, यानी मुझे, मैं डेफर कर सकता हूं पर मुझे इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा इसके ऊपर टेन परसेंट का, यानी या तो ग्यारह महीने में पे कर दूं, पर ग्यारह महीने के बियॉन्ड अगर एक्सटेंड करना है तो इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा टेन परसेंट के हिसाब से। चार महीने और एक्सटेंड कर सकता हूं पर फिर इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। ठीक है, मुद्दा समझ में आया? आगे एक्सटेंड कर सकते हैं पर इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। बताइए क्या अब भी ये अनकंडीशनल राइट है? क्या अभी भी अनकंडीशनल राइट है? क्या अभी भी मैंने इसे बोलना चाहिए कि फिफ्टीन मंथ्स का पीरियड है, इलेवन मंथ्स का पीरियड नहीं है? क्या अब भी मैंने इसे नॉन करंट बोलना चाहिए? सोच समझ के देखिए, भूल जाइए कि मैंने आपको कोई चौथा पॉइंट पढ़ाया लाइबिलिटी के अंदर में। ऐसा देखिए कि हाँ ग्यारह महीने का पीरियड था, चाहे तो Sumit Sarda चार महीने एक्सटेंड कर सकता है, पर अब उसे इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा टेन परसेंट अगर चार महीने एक्सटेंड करना है तो। ठीक है, तो अब ये करंट होगा या नॉन करंट होगा, सोच समझ के देखिए। Sumit Sarda ने कोई डिसीजन नहीं लिया है, नॉर्मल लोन ग्यारह महीने का है। ठीक है, ऑप्शन है सुमित के पास कि वो चाहे तो चार महीने एक्सटेंड कर सकता है, पर अगर चार महीने एक्सटेंड किया तो टेन परसेंट का इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। अब क्या लग रहा है, अब दिमाग में क्या आ रहा है आप लोगों को, क्या लग रहा है कि ये करंट है कि नॉन करंट है? सोच समझ के बताइए। चलिए सचिन जी, पारस जी, आप लोगों ने पहले करंट कहा था, तो अब आप लोग ट्राई कीजिए कि यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है आप लोगों को, बाकी के लोग भी, कि अगर चार महीने का अपन ने इंटरेस्ट लगा दिया तो क्या लगता है, यानी आपको क्या लगता है, मैं तो बताऊंगा ही आपको आंसर, आपको क्या लगता है? तो रुद्र जी का कहना है कि नहीं सर अब तो करंट होना चाहिए। ठीक है, बाकी लोगों को क्या लगता है, ट्राई टू आंसर। देखो यार एक आंसर से बात नहीं बनेगी यार, सब लोगों को पार्टिसिपेट तो करना पड़ेगा, ऐसे मजा नहीं आएगी यार। रितेश जी का कहना है करंट है, पारस जी का कहना है नॉन करंट है। नहीं, अभी क्या है थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा। ठीक है, हाँ करंट है, तो मैक्सिमम लोगों का कहना है करंट है, हाँ ये करंट है। ठीक है, पारस जी को अभी भी लग रहा है नॉन करंट है, नहीं अब ये नॉन करंट नहीं है। Now let's try to understand this again. ठीक है, ये टाइमलाइन है, ये वो डेट है जिस दिन लोन लिया गया है। ठीक है, थर्टी फर्स्ट मार्च, और लोन लिया गया था ग्यारह महीने के लिए, नॉर्मल टर्म्स ग्यारह महीने के लिए। ठीक है, अब अगर मैं अगली डेट देखूं तो थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी टू, यानी लोन को रीपे करने की डेट हो गई ट्वेंटी एट फेब ट्वेंटी ट्वेंटी टू, बराबर।
Within 12 months from reporting date, within 12 months from reporting date, तो ऑब्वियसली ये लोन करंट हो गया, है ना। नॉर्मल कहानी में, नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस में ये लोन करंट हो जाता है। सेकेंड केस समझने की कोशिश कीजिए। मैंने आपको डेफर करने का राइट दे दिया, कितना? 4 महीने। 4 महीने डेफर करने का राइट दे दिया अनकंडीशनली, कोई कंडीशन नहीं है, अनकंडीशनली, सिर्फ लाइबिलिटी होल्डर के लिए बात हो रही है। अब जैसे ही मैं आपको अनकंडीशनल राइट दे देता हूं, तो यार मैं बोल रहा हूं कि आप 11 महीने में पैसे दीजिए, पर मैं आपको ये भी बोल रहा हूं हाँ आप चाहें तो 4 महीने एक्स्ट्रा ले लीजिए। इन शॉर्ट मैं आपको बोल रहा हूं 15 महीने, तो 15 महीने के पहले देना तो आपका डिस्क्रिशन है, आपको देना है तो दीजिए, नहीं देना है तो मत दीजिए। यानी 11 महीने के अंदर रीपे करना एक तरह से आपका डिस्क्रिशन हो जाता है, देखा जाए तो कायदे से, है ना। तो अब अगर मैं 15 मंथ्स ऐड कर देता हूं इसमें, तो 12 मंथ्स तक के मार्च, फिर अप्रैल मई जून, इस केस में आप मुझे 30 जून 2022 तक के पैसे लौटा सकते हैं और इसमें किसी तरह की कोई कंडीशन अटैच नहीं है। तो ऐसे में तो मैं इसको नॉन करंट बोलूंगा ना, because this is not 12 months from reporting date. Point समझ में आया? दूसरा वाला पॉइंट, ठीक है। पारस जी, सचिन जी, बताइएगा कि समझ में आ रहा है क्या। तीसरा पॉइंट, मैं आपको डेफर करने का राइट दे रहा हूं, आप चाहें तो 4 मंथ्स डेफर कर सकते हैं, पर एक कंडीशन लगा दी कि आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा at the rate of 11%, at the rate of 11%। If the condition is not exercise, reporting date तक के आपने बोला है कि मैं अभी तक कंडीशन एक्सरसाइज करने की बात ही नहीं हुई है, आपने बोला ही नहीं कि आप ये कंडीशन एक्सरसाइज कर रहे हो, आप कर सकते हो, आपके पास ऑप्शन है, पर अभी तक आपने ये कंडीशन को एक्सरसाइज नहीं किया है। तो नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस में पारस जी, सचिन जी, आंसर करने की कोशिश कीजिएगा, आप ये पैसा मुझे कब तक के लौटाओगे? नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस में आप ये पैसा मुझे 28 फरवरी को लौटाओगे या 30 जून को लौटाओगे? Try to answer. Feb में लौटाने वाले हो आप या आप जून में लौटाने वाले हो ये पैसा? <clears throat> और बाकी के लोग भी जिनको नहीं समझ में आए, जो नॉन करंट कह रहे हैं ये वाले केस में, आखिरी 30 जून वाला जो मैंने अभी इंटरेस्ट वाला लगाया ना, ट्राई टू आंसर, ठीक है। मेरे को दो लोग ध्यान में है इसलिए मैं बोल रहा हूँ, कोई और भी आंसर करने की ट्राई कीजिए। तो सचिन जी का कहना है सर 28 फरवरी को, तो ऐसे में सचिन जी क्या होगा, करंट होगा कि नॉन करंट होगा, है ना। <clears throat> शुभ जी का भी कहना है कि करंट है, मिलन जी का कहना है सर फेब में पैसा आएगा, है ना। तो अगर फेब में पैसा आएगा अपने को लग रहा है, तो ऐसे में तो करंट ही हो जाएगा ना। अगर पता है 12 मंथ्स फ्रॉम रिपोर्टिंग डेट के अंदर में पैसा आ जाएगा, तब तो अपन इसे करंट ही बोलेंगे ना, है ना। क्लियर?
चलो चौथा, ये मैंने ऊपर नहीं पढ़ाया था, अब बोल रहा हूं, अब सब लोग आंसर करेंगे। अगर इसका आंसर कर दिया मतलब एकदम कंसेप्ट क्रिस्टल क्लियर है, ठीक है। चलो देखते हैं। आपके पास डेफर करने का राइट है 4 महीने, पर इसमें कंडीशन है कि इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा at the rate of 11% and the condition is exercised on reporting date. Exercised, आपने मेरे को बोल दिया कि सर मैं पैसे तो 30 जून को ही दूंगा, डेफर करने का राइट है आपके पास और आप ये राइट को एक्सरसाइज कर चुके हैं। आपने बोला हाँ इंटरेस्ट पे करेंगे, पैसे 30 जून को लौटाएंगे, समझ गए? कंडीशन है डेफर करने का and the condition is exercised. Current या नॉन करंट, इसका आंसर दे दिया मतलब कंसेप्ट समझ गया, ठीक है। सोच समझ के अंदर दीजिएगा, गट फीलिंग से आंसर दीजिए, ऐसे मत सोचिए कि डेफिनेशन के हिसाब से ऐसा होना चाहिए, डेफिनेशन से हमेशा इंसान कंफ्यूज होता है, है ना। Try to answer. अब क्या लग रहा है, करंट होना चाहिए कि नॉन करंट होना चाहिए? Try to answer. चलिए, डेफर करने का राइट है, 4 महीने डेफर कर सकते हैं और ये डेफर करने के राइट आपने एक्सरसाइज कर लिया है, आपने रिपोर्टिंग डेट पे बोल दिया है कि हम आपको पैसे लेट ही लौटाएंगे, ये आपने बोल दिया है, तो अब क्या लगता है आपका आंसर क्या होना चाहिए? तो शुभ जी का कहना है नॉन करंट, सचिन जी का कहना है नॉन करंट, पारस जी का कहना है non current, Milind ji, Abhishek ji, non current, correct, absolutely correct, बहुत बढ़िया, ठीक है। ये है हमारा चौथा वाला पॉइंट, ठीक है। एंड इस पॉइंट के ऊपर इंस्टीट्यूट की तरफ से क्वेश्चंस है जो हम लोगों को देखना है, तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये हमारा कंसेप्ट था पूरा का पूरा। चलो, अब आपका सवाल एसेट होल्डर के एंगल से आ सकता है। अब एसेट होल्डर के एंगल से मैं पहले ही बता दूं, मेरा आंसर और इंस्टीट्यूट का आंसर अलग-अलग चलता है। एक क्वेश्चन आएगा, जब वो क्वेश्चन आएगा तब उस क्वेश्चन के थ्रू मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे मेरा आंसर और इंस्टीट्यूट का आंसर मैच नहीं कर रहा है। मैं उसका रीजन भी दूंगा आप लोगों को। मे बी अभी जो नई वाली बुक आई है उसके अंदर में थोड़ा सा चेंज हो गया हो आंसर, मे बी, ठीक है, मैंने अभी चेक नहीं किया है, पर वहाँ पे क्वेश्चन के साथ में मैं आप लोगों को इसका आंसर बताने की कोशिश करता हूँ। चलिए मैं काम करता हूँ, पहले क्वेश्चन को ढूंढ लेता हूँ। मोस्टली टेस्ट योर नॉलेज के अंदर में थे वो क्वेश्चंस। एक मिनट रुक जाइए बस। आ, सर सारे Ind AS आने वाले हैं क्या? हाँ सारे के सारे Ind AS आएंगे, क्यों नहीं आएंगे, पढ़ना तो सब कुछ ही है।
एक मिनट रुक जाइए। हाँ, अब ये है, हम है पेज नंबर 2.67, पेज नंबर 2.67। पहला वाला point, the company has some trade receivables which are due after 15 months from the balance sheet date. Balance sheet date यानी reporting date, balance sheet date, reporting date, ये सब एक ही चीज होती है। रिपोर्टिंग डेट से 15 मंथ्स के अंदर अंदर ये पैसा ड्यू है। Company expects that the payment will be received within the period of operating cycle. अब ये देखिए पीछे मैंने जरा आप लोगों के लिए पढ़ा नहीं था कि ऑपरेटिंग साइकिल आपको 18 मंथ्स दी हुई है। आप लोगों को जो ऑपरेटिंग साइकिल दी हुई है वो 18 मंथ्स दी हुई है, ठीक है। 18 मंथ्स के हिसाब से पहला वाला point, the company has some trade receivables 15 months, और ये ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर मिल जाएगा। करंट या non current, try to answer this question. ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है, ठीक है, पर इस क्वेश्चन में आगे एक पॉइंट आएगा जो मैंने आपको एसेट के बारे में बोला, मेरा और इंस्टीट्यूट का आंसर अलग है, अभी हम लोग चेक कर लेंगे, ठीक है। सर आप नोट्स भी प्रोवाइड करोगे क्लासेस परचेज करने में, और डाउट्स कैसे सॉल्व होंगे? डाउट, डाउट्स व्हाट्सअप के थ्रू सॉल्व होते हैं रुद्र जी, और नोट्स एज सच कुछ है नहीं। कुछ स्टूडेंट क्लास नोट्स बनाते हैं जो पिछले बैचेस के भी अवेलेबल है, वो मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा। जो हम लोग क्लास में नोट्स बनाते हैं वो पूरे के पूरे नोट्स, आ, जो स्टूडेंट्स बनाते हैं वो लोग हमेशा मुझे उनका पीडीएफ कॉपी दे देते हैं जो क्लास के साथ बनाते हैं, वो वाले नोट्स मिल जाएंगे। बाकी मैं सिर्फ आईसीएआई मॉड्यूल से पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। सर मे का वीडियो पीछे चल रहा है क्या? आपका वीडियो पीछे चल रहा है क्या मिलन जी? नहीं नहीं, वो वैसे भी थोड़ा सा डिले चलता ही है मेरे इसमें, 10 सेकंड का वीडियो डिले तो वैसे भी चलता ही है। शुभ जी का कहना है सर ये नॉन करंट है, current as it is received within the normal operating cycle, ठीक है। सचिन जी का भी कहना है कि करंट है, शुभ जी का कहना है कि नॉन करंट है। शुभ जी ऑपरेटिंग साइकिल ही 18 मंथ्स है, ऑपरेटिंग साइकिल 18 मंथ्स है, ये 15 महीने के अंदर अंदर पैसा रियलाइज हो जाएगा, तो क्यों नॉन करंट बोलना चाहिए ना, ये करंट है, ये करंट है, ठीक है, ऑपरेटिंग साइकिल से कंपेयर कर रहे हैं। अब इस सवाल में एक मिसिंग चीज़ है कि ये रिसीवेबल आया किस दिन था बैलेंस शीट में, वो उन्होंने दिया नहीं, तो दिया नहीं है तो हम तो यही मान रहे हैं कि यार रिपोर्टिंग डेट पे ही आया होगा, 15 months, operating cycle 18 months, hence it is current, ठीक है। चलो, the company has some trade payables, trade payable which are due after 14 months from the balance sheet date, trade payable 14 months. These payable fall within operating cycle, though the company does not expect that it will be able to pay these payable within operating cycle because the nature of the business is such that generally the projects are delayed and the payment of the customer get delayed. ठीक है, वैसे तो ये पैसे हम लोगों को 14 महीने में पे करना है, पर हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे कि हम 14 मंथ्स के अंदर पे कर देंगे, यानी हम 14 मंथ के बियॉन्ड एक्सटेंड करने वाले हैं, ठीक है, हम 14 मंथ्स में पे नहीं करेंगे। इनफैक्ट हम ऑपरेटिंग साइकिल में पे करेंगे, इसी बात पे डाउट है, वहां लिखा है company does not expect to pay it within the operating cycle. सोच समझ के आंसर कीजिए, करंट या नॉन करंट, करंट या नॉन करंट। मोस्टली यही क्वेश्चन है जिसके अंदर में मेरा आंसर अलग है। <clears throat> तो पारस जी का कहना है नॉन करंट, मिलिंद जी का कहना है नॉन करंट, सचिन जी का कहना है नॉन करंट। चलिए ठीक है, मेरे हिसाब से शायद इंस्टीट्यूट ने इसे करंट बोला है। चलिए आइए आंसर देखते हैं। एट्थ वाला क्वेश्चन है, no the company can not disclose the payables as non current and company needs to disclose the amount that are payable within a period of 12 months after the reporting date. हाँ भाई, अब यहाँ पे आपको दिया हुआ है para 60, para 61 of Ind AS 1, जो करंट नॉन करंट बाइफर्केशन की बात करता है, और यहाँ पे लिखा है company can not disclose the amount as non current. ये मुझे लगता है कि इंस्टीट्यूट का आंसर गलत है। ये क्यों मुझे लगता है कि इंस्टीट्यूट का आंसर गलत है, आप बाद में para 60, 61 proper Ind AS 1 करके डाउनलोड करके देख लीजिएगा, उसमें यही करंट नॉन करंट डेफिनेशन दिए हुए हैं। अब देखिए मैं लाइबिलिटी साइड पे हूँ। लाइबिलिटी साइड में जो वर्ड लिखा गया है वो लिखा गया है company expects to settle the liability within operating cycle, और हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे, हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे, है ना, वहां पे यही लिखा है ना, the payables are due though the company does not expect. अरे भाई नहीं एक्सपेक्ट कर रहे तो नॉन करंट होना चाहिए, पर इंस्टीट्यूट बोलता है कि ये करंट है, ठीक है, इंस्टीट्यूट बोलता है कि ये करंट है। अब चाहें तो आप इंस्टीट्यूट को मेल कीजिए, पिछले बैच में भी मैंने स्टूडेंट्स को यही कहा था कि मेल कीजिए इंस्टीट्यूट को, मेरे यूट्यूब वीडियोस पे भी आपको यही मिलेगा, ठीक है। मेरे हिसाब से नॉन, मेरे हिसाब से करंट है, पर इंस्टीट्यूट का आंसर नॉन करंट दिया हुआ है, ठीक है, क्योंकि मेरा हिसाब चलता नहीं है ऑब्वियसली, आपको एग्जाम में तो वही लिखना है जो इंस्टीट्यूट ने बोल के रखा है, तो इंस्टीट्यूट ने नॉन करंट बोल के रखा है, ठीक है, नहीं सॉरी इंस्टीट्यूट ने करंट बोल के रखा है, मैं उल्टा बोल रहा हूँ, मैं उल्टा बोल रहा हूँ, आप लोग सही है, मेरे हिसाब से नॉन करंट है, मेरे हिसाब से नॉन करंट है, इंस्टीट्यूट ने इसे करंट बोल के रखा है। तो प्लीज़ मेल कीजिए इंस्टीट्यूट को, क्योंकि वर्डिंग्स तो वही बोल रही है, मुझे लग रहा है कि इंस्टीट्यूट का इंटरप्रिटेशन गलत है, ठीक है। तो देखिए जहां मैं इंस्टीट्यूट के आंसर से सहमत नहीं रहूंगा, मैं आपको यही बोलूंगा कि आईसीएआई का आंसर लिख के आइए, पर मैं आपको ये जरूर बोलूंगा कि इंस्टीट्यूट को मेल कीजिए कि इस क्वेश्चन का आंसर गलत है। ऐसे कई सारे पॉइंट्स हम लोगों ने चेंज करवाए हैं इंस्टीट्यूट के, जितने मेरे को याद है अभी तक के मैंने करीब 17 पॉइंट्स है जो इंस्टीट्यूट के चेंज करवा दिए हैं मैंने, मतलब विद अलॉन्ग विद स्टूडेंट्स, मेरे खुद के मेल्स, स्टूडेंट्स के मेल्स, सब मिला के अभी तक के 17 पॉइंट्स हमने करेक्ट करवा दिए हैं। और ये 17 पॉइंट हम नहीं करवाए हैं, ये इसलिए पता है कि जब करेक्शन होता है तो इंस्टीट्यूट हमको रिवर्ट करता है कि yes this point has been corrected, mail का रिप्लाई आता है। तो ऐसे मेल्स कीजिए, आप लोगों को मेल करने इसलिए बोलता हूँ कि इससे आपका भी कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा कि आप लोग मानते हैं कि ये नॉन करंट है। तो आप जब मेल करेंगे इंस्टीट्यूट को तो इंस्टीट्यूट अगर रिप्लाई में बोलता है कि हाँ ये नॉन करंट है, या तो इंस्टीट्यूट समझाएगा कि क्यों ये करंट है, या फिर इंस्टीट्यूट रिप्लाई में बोल देगा हाँ आप सही बोल रहे हैं ये नॉन करंट है, ठीक है। तो इससे आपका भी कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है कि हाँ यार अपन सही जा रहे हैं, अपन आईसीएआई को चैलेंज करके सही हो गए, ठीक है। तो ऐसा किया कीजिए मेल, आप लोगों को आ, पता चलेगा। चलिए कोई नहीं, बट फिलहाल डिसीजन पे खुद मत आ जाइए कि आईसीएआई गलत है, मेल कीजिए इंस्टीट्यूट, ठीक है।
चलिए, अगर आपको लगता है कोई चीज़ गलत है तो challenge the institute regarding the same. चलिए आइए थर्ड वाले पॉइंट के ऊपर आते हैं। The company was awarded a contract of 100 crore rupees. Company को अवार्ड हुआ है कॉन्ट्रैक्ट 100 करोड़ रुपीस का on 31st March 2002. As per the terms of contract, the company made security deposit of 5% of the contract value with the customer of 5 crore rupees on 31st March 2002. आप डिपॉजिट कर रहे हैं कस्टमर के पास 5%। ध्यान दीजिएगा, आपके पास डिपॉजिट नहीं आ रहा है, एसेट है कि लाइबिलिटी है ये जानना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। एसेट है कि लाइबिलिटी है, तो ये यहाँ पे आपके लिए एसेट है, आपने डिपॉजिट किया है, ठीक है, आपने डिपॉजिट किया है। The contract is expected to be completed in 18 months time. वैसे तो कॉन्ट्रैक्ट 18 मंथ्स में कंप्लीट हो जाएगा, ऑपरेटिंग साइकिल 18 मंथ्स है, कॉन्ट्रैक्ट 18 मंथ्स में कंप्लीट हो जाएगा। The deposit will be refunded back, सामने वाला हमको रिफंड कर देगा after 6 months, after 6 months from the date of completion of contract. जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट होगा उसके 6 महीने बाद, जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट होगा उसके 6 महीने बाद। मुद्दा समझ में आ रहा है आप लोगों को, ठीक है। तो चलिए ट्राई टू आंसर। ये डिपॉजिट जो आपने देके रखा है कस्टमर को, कॉन्ट्रैक्ट 18 मंथ्स में कंप्लीट होगा, उसके 6 महीने बाद वो आपको पैसा लौटाएगा। What do you think the security deposit should be shown as current और non current? Try to answer. Good morning Diksha ji. अरे मिलिंद जी लाइबिलिटी नहीं है ना, एसेट है। अरे मिलिंद जी ध्यान दीजिए ना, हाँ आपने डिपॉजिट दिया है तो एसेट है, लाइबिलिटी थोड़ी है। हाँ भाई बताइए क्या लग रहा है? हाँ भाई, तो पारस जी का कहना है कि नॉन करंट है, रितेश जी का कहना है कि नॉन करंट है, शाबाश, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, नॉन करंट है। सचिन जी का कहना है नॉन करंट है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ेंगे। The company has also given certain contract to third parties and have received security deposit of 2 crore. अब एसेट है कि लाइबिलिटी आप लोग बताएंगे, सिर्फ ए या एल लिखिएगा, ठीक है। सर ये क्वेश्चन नहीं समझ में आया, ठीक है। मिलिंद जी देखिए यहाँ पे क्या हुआ, company is awarded a contract, आपको कॉन्ट्रैक्ट मिला 100 करोड़ का, तो आपने अपने कस्टमर को डिपॉजिट दिया, सिक्योरिटी डिपॉजिट दिया। तो अब आप जब अपने कस्टमर को सिक्योरिटी डिपॉजिट देते हैं तो आप पैसा दे रहे हैं, तो आपके लिए तो एसेट है ना, लाइबिलिटी कैसे हुआ? आप किसी के पास डिपॉजिट रख रहे हैं तो आपने तो लोन दिया है, ऐसा हो गया ना। किसी के पास डिपॉजिट रखना तो आपका एसेट होता है, लाइबिलिटी कैसे हुई, है ना? मुद्दा समझ में आया? बस वही है और कुछ नहीं है। अब ये कॉन्ट्रैक्ट 18 मंथ्स में कंप्लीट होगा तो ऑपरेटिंग साइकिल हुई, उसके 6 महीने के बाद में पैसा मिलेगा, यानी पैसा मिलेगा 24 months from reporting date, 24 months, तो ये तो नॉन करंट हो गया ना, वैसा है। अब अगला देखिए, आप लोगों को आंसर करना है कि एसेट है या liability. Company has been given, has also given certain contract to third party, हमने थर्ड पार्टी को कॉन्ट्रैक्ट दिए हैं, and have received, and have received security deposit of 2 crore rupees on 31st March 2002, which are repayable, On completion of contract, on completion of contract, contract जब कंप्लीट हो जाएगा तो आपको उसे रीपे करना पड़ेगा। समझ में आया? पूरा पॉइंट अच्छे से देख लिया। पारस जी अब भी लग रहा है क्या एसेट है, रितेश जी का कहना है लाइबिलिटी है, आशुतोष जी का कहना है कि लाइबिलिटी है। मैक्सिमम गलतियां जो स्टूडेंट्स करते हैं वो यही होती है, हम जो इंटरप्रेट करते हैं कि एसेट है या लाइबिलिटी वो गलत हो जाता है तो मार्क्स कट जाते हैं। अदरवाइज आंसर आपको ढूंढ-, ढूंढना बड़ी बात नहीं है ना। अगर मुझे पता है कि थर्ड वाला पॉइंट एसेट है तो एसेट के एंगल से सोचूंगा, फोर्थ वाला पॉइंट अगर मेरे को पता है कि लाइबिलिटी है तो लाइबिलिटी के एंगल से सोचूंगा ना। चौथा वाला पॉइंट लाइबिलिटी है, ठीक है, बहुत बढ़िया, शानदार, सभी लोगों ने पहचान लिया लाइबिलिटी है। और उसके बाद में ये बोल रहा है कि repayable on completion of contract, repayable on completion of contract but if cancelled before the contract term of 18 months. अब कॉन्ट्रैक्ट का टर्म 18 मंथ्स है, 18 मंथ तो ऑपरेटिंग साइकिल ही है, है ना। पर अगर कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो जाता है तो ये लोन इमीडिएटली रीपेबल है। तो वैसे भी 18 मंथ्स तो हम लोगों का ऑपरेटिंग साइकिल ही है। अब ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर ये कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट हो जाएगा तो पैसा लौटाना है, और अगर कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो जाता है तो इमीडिएटली पैसा लौटाना है, ठीक है। अब कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करना तो मेरे डिस्क्रिप्शन पे है। Before the contract term it become repayable immediately. नहीं, मेरे हाथ में नहीं, I think सामने वाले के हाथ में रहेगा ना कॉन्ट्रैक्ट, तो वो कैंसिल करेगा, मैं क्यों करूंगा। However the company does not expect the cancellation of the contract. अब बोलिए करंट लग रहा है या नॉन करंट लग रहा है? Try to answer. Ritesh ji का कहना है कि सर ये नॉन करंट है। Ritesh ji operating cycle 18 months है। तो मिलिंद जी का कहना है कि करंट है, पारस जी का कहना है कि सर ये करंट है। ठीक है, तो हाँ हम इसे करंट बोलेंगे, ठीक है, क्योंकि वैसे भी 18 मंथ्स का ही पीरियड था, वैसे भी 18 मंथ्स का पीरियड था। पर चलिए अब हम ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हैं। इंस्टीट्यूट ने नहीं पूछा, हमारा डिस्कस करने में क्या है, हमारा डिस्कस करने में क्या है, ये 24 मंथ्स कर देते हैं। ये जो 18 मंथ्स लिखा है इसको 24 मंथ्स कर देते हैं। अब आप लोगों को क्या लग रहा है क्या होगा? शायद ऐसा ही कुछ वहां लिखा हुआ भी है, नहीं, नहीं लिखा है। The company wants to present trade receivables as current despite the fact that receivable is 15 months. नहीं, ऐसा कुछ नहीं लिखा है। तो अगर हम इसे 24 मंथ्स कर देते हैं तो आपको क्या लगता है ऐसे में क्या होना चाहिए कि वैसे तो कॉन्ट्रैक्ट 24 मंथ्स चलेगा और 24 मंथ्स के बाद में डिपॉजिट लौटाना पड़ेगा जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट होगा, ठीक है। तो लाइबिलिटी है मेरे बुक्स में। However if the contract is cancelled, अगर कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो जाता है तो मुझे ये पैसा इमीडिएटली लौटाना पड़ेगा, है ना।
तो रितेश जी का कहना है कि नॉन करंट है, सॉरी आशुतोष जी का कहना है कि नॉन करंट है, आशुतोष जी का। रितेश जी का कहना है कि सर ये नॉन करंट है, but if cancellation expected then current, ठीक है। आशुतोष जी का कहना है सर कैंसिलेशन एक्सपेक्टेड है तो फिर ये करंट हो जाना चाहिए। ओके, चलिए अब ये पॉइंट थोड़ा सा अजीब होगा आप लोगों के लिए, पर सोचना पड़ेगा, ठीक है। मेरे लिए भी समझाना थोड़ा डिफिकल्ट है, पर आप लोगों को सोचना पड़ेगा इस चीज़ को। Operating cycle also 24 months then current. नहीं नहीं नहीं, ऑपरेटिंग साइकिल क्यों चेंज कर रहे हैं सचिन जी, मैंने बोला ही नहीं ऑपरेटिंग साइकिल तो 18 मंथ महीने ही रहेगी, ठीक है। अब आप सब लोगों का कहना है कि नॉन करंट है। चलिए इसको ना वो लाइबिलिटी के फोर्थ पॉइंट में डालने की कोशिश करते हैं। Let's try to inbuilt it in that point, ठीक है। ये पैसा मुझे इमीडिएट रीपे करना है, ये पैसा मुझे इमीडिएट रीपे करना है, पर अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल नहीं करता हूं, अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल नहीं करता हूं तो फिर ये 24 मंथ्स के बाद रीपे करना है। बड़ा अजीब सा तरीका हो गया ना बोलने का। मतलब वैसे तो नॉर्मल तरीका ये होना चाहिए कि वैसे तो 24 मंथ्स में पे करना है, पर अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर देता हूं तो इमीडिएट पे करना है, ये पॉइंट बोल रहा है, पर मैं उल्टा बोल रहा हूं। वैसे तो ये पैसा मुझे इमीडिएट रीपे करना है, पर अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल नहीं करता हूं, कंडीशन क्या है कि मैं इसे डेफर कर सकता हूं to be paid beyond 12 months from reporting date. मैं इस पॉइंट को, ये पैसे को रीपे करने के लिए beyond 12 months from reporting date defer कर सकता हूं, प्रोवाइडेड कंडीशन मैं कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल नहीं करूं, प्रोवाइडेड मैं कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल नहीं करूं, ठीक है। मेरे पास अनकंडीशनल राइट नहीं होना चाहिए to extend beyond 12 months from reporting date, तो ऐसे में मैं उसको करंट बोलता हूं। अगर मेरे पास अनकंडीशनल राइट है to extend beyond 12 months, मेरे पास अनकंडीशनल राइट है to extend beyond 12 months, तो ये नॉन करंट हो जाता है। यहां जो मैं स्टेटमेंट बोल रहा हूं, focus on my statement, conditional है कि अनकंडीशनल, मैं जो स्टेटमेंट बोल रहा हूं उसमें बोलिए कंडीशनल है कि नॉन कंडीशनल। वैसे तो ये पैसा मुझे इमीडिएट लौटाना है, पर अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल नहीं करता हूं, अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल नहीं करता हूं तो ये पैसा मैं 24 मंथ्स के बाद लौटाऊंगा। स्टेटमेंट सुना ध्यान से, थोड़ा अजीब लग रहा है सुनने में, पर हाँ ये स्टेटमेंट है। अब मैंने जो स्टेटमेंट बोला उस स्टेटमेंट के एंगल से आप लोग इसे आंसर करने की कोशिश कीजिए कि कंडीशनल है कि अनकंडीशनल है। Conditional right to defer beyond 12 months या unconditional right to defer beyond 12 months, U या सी, बस इतना ही लिखिए, यू या सी। सोच समझ के आंसर कीजिए मैं क्या बोल रहा हूं। अभी करंट नॉन करंट पे जंप मत कर लीजिए इमीडिएटली। मैं जो स्टेटमेंट बोल रहा हूं उसमें मैं जो पूछ रहा हूं उसका आंसर करने की कोशिश कीजिए। सर ऑपरेटिंग साइकिल, हाँ सचिन जी का हो गया था, sir it is current as there is no unconditional right to defer. चलिए मिलिंद, मिलिंद जी आ गए आंसर के ऊपर। मिलिंद जी समझ गए मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, पर बाकी के लोग आंसर करने की कोशिश कीजिए, बहुत कंफ्यूजिंग पॉइंट है, पर हाँ ये पॉइंट इंस्टीट्यूट ने पूछा एग्जाम में, ठीक है।
तो इसीलिए ये क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। हाँ भाई, तो आशुतोष जी का कहना है सर ये कंडीशनल है, है ना। पारस जी का कहना है कि सर ये अनकंडीशनल है। सचिन जी का कहना है कि अनकंडीशनल है। हाँ भाई, देखो कंडीशन तो है, कंडीशन तो है। क्या कंडीशन है? पैसा तो मुझे लौटाना है, पर अगर मुझे 24 महीने में लौटाना है तो क्या करना पड़ेगा? कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल नहीं करना पड़ेगा, कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल नहीं करना पड़ेगा, कंडीशन है ना। वैसे तो पैसा मुझे इमीडिएटली लौटाना है, पर अगर मुझे 24 मंथ्स तक डेफर करना है तो डेफर करने का राइट है, पर डेफर करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल नहीं करना पड़ेगा, डेफर करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल नहीं करना पड़ेगा। तो ये तो कंडीशनल हो गया, मुद्दा समझा। अब अगर अनकंडीशनल राइट होता 12 मंथ्स के बियॉन्ड डेफर करने का तो हम नॉन करंट बोलते हैं, अनकंडीशनल राइट होता तो नॉन करंट बोलते हैं, पर यहाँ तो कंडीशनल है, यहाँ तो कंडीशनल है, करंट हो जाएगा। कंफ्यूजिंग है, कंफ्यूजिंग है, पर ये फैक्ट है। देखो सिक्योरिटी डिपॉजिट्स हमें इमीडिएट लौटाने पड़ सकते हैं, सिक्योरिटी डिपॉजिट्स कभी भी इमीडिएट लौटाने पड़ते हैं अगर कॉन्ट्रैक्ट कैंसिलेबल होता है तो। कॉन्ट्रैक्ट कैंसिलेबल है तो security deposits are always considered as current. मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको कि हमने कुछ सिक्योरिटी डिपॉजिट्स लेके रखे हैं, अगर वो किसी कॉन्ट्रैक्ट के तहत है, कोई टेंडर के तहत है, और वो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिलेबल है, उसमें कैंसिलेशन क्लॉज है, तो इसका मतलब वो सिक्योरिटी डिपॉजिट करंट है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया तो पैसा लौटाना पड़ेगा, है ना, ये कंडीशन हो गई। इसीलिए उन लाइबिलिटीज को हम हमेशा करंट में दिखाएंगे, भले ही अब वो कॉन्ट्रैक्ट 5 साल का हो, 6 साल का हो, 7 साल का हो, कितने भी साल का हो, बराबर। पर अगर नॉन कैंसिलेबल क्लॉज है तभी उस केस में हम उनको नॉन करंट दिखा सकते हैं, ठीक है। ये प्रैक्टिकल इशू है, जब आप practically Indian accounting standard implement करने जाएंगे तो आप सिक्योरिटी डिपॉजिट्स को डिस्काउंट कर दोगे, पर आपको कॉन्ट्रैक्ट देखना पड़ेगा कि कॉन्ट्रैक्ट कैंसिलेबल है या non cancelable. Non cancelable contracts के अंदर में सिक्योरिटी डिपॉजिट्स को हम करंट में दिखा देते हैं, ये वो बोलना चाहता है। Let's try to answer this again from 4 angles. क्या हो सकता है? मेरे पास अनकंडीशनल राइट हो सकता है। अगर मेरे पास अनकंडीशनल राइट है to extend beyond 12 months from reporting date, कोई भी चीज कुछ भी हो, आज मुझे पैसा लौटाना है पर मैं इसे एक्सटेंड कर सकता हूं कि रिपोर्टिंग डेट से 12 महीने बाद लौटाऊंगा, और ये मेरे डिस्क्रिप्शन पे है, मैं चाहूं तो मैं इसे एक्सटेंड कर सकता हूं, इसमें किसी तरह की कोई प्रॉपर परेशानी नहीं होगी। तो ऐसे में मैं इस लोन को नॉन करंट बोल दूंगा, ऐसे में मैं इस लोन को नॉन करंट बोल दूंगा, ठीक है। पर अगर ये अनकंडीशनल राइट लेस देन 12 मंथ्स का है फ्रॉम रिपोर्टिंग डेट, तो मैं इसे करंट बोल दूंगा। ठीक है, तो मैं इसे करंट बोल दूंगा। सपोज कीजिए कि एक कंडीशन है, कंडीशन फुलफिल करने पे ही मैं इसे एक्सटेंड कर सकता हूं बियॉन्ड 12 मंथ्स। ठीक है, इसे इक्वल टू कर देते हैं, less than equal to, beyond 12 months बोला हुआ है तो इक्वल टू 12 मंथ्स नहीं बोला हुआ है। तो अगर कोई कंडीशन है और कंडीशन के रहते ही, कंडीशन फुलफिल करने पर ही मैं 12 मंथ्स के बियॉन्ड एक्सटेंड कर सकता हूं from reporting date, from reporting date. जैसे अभी वाला क्वेश्चन है जिसके अंदर में कैंसिलेबल है, मुझे कॉन्ट्रैक्ट पूरा करना पड़ेगा अगर मुझे पैसा 24 महीने में लौटाना है, पूरा करना पड़ेगा तो ही 24 महीने में लौटा पाऊंगा, तो फिर मैं इसे करंट बोलूंगा, तो फिर मैं इसे करंट बोलने वाला हूं। मुद्दा समझ में आ रहा है? ये नॉन करंट नहीं हो सकता। ठीक है, बताइए, इस पॉइंट को लेके कंफ्यूजन हो सकता है, नहीं समझ में आ रहा है तो बोलिए मुझे, ये पॉइंट नहीं समझ में आ रहा है तो बोलिए मुझे। तो इस केस में ये तब भी करंट रहेगा अगर मैं इसे 24 मंथ्स कर दूं, क्योंकि ये कैंसिलेबल है। बताइए, चलिए क्वेश्चन ऐसा बोल सकता है कि सिक्योरिटी डिपॉजिट लिया है कॉन्ट्रैक्ट के तहत, ठीक है, लिया है कॉन्ट्रैक्ट के तहत, कॉन्ट्रैक्ट 36 मंथ्स का है, ऑपरेटिंग साइकिल 15 मंथ्स का है, ऑपरेटिंग साइकिल 15 मंथ्स का है। तो अब ये जो सिक्योरिटी डिपॉजिट हमने लेके रखा है ये ऑब्वियसली 36 मंथ्स के बाद सेटल होने वाला है, ये 36 मंथ्स के बाद सेटल होने वाला है। तो ऐसे में हम इसको क्या बोलेंगे? Non current. ऐसे में सिंपल टर्म्स में मैं इसको क्या बोलूंगा? पहला वाला केस नॉन करंट। हाउएवर अगर कैंसलेशन क्लॉज है, कैंसलेशन क्लॉज में ये पैसा आपको इमीडिएट लौटाना पड़ेगा, ये पैसा आपको इमीडिएट लौटाना पड़ेगा, तो इन शॉर्ट में क्या बोलूंगा? इन शॉर्ट में आपको क्या बोलूंगा? आ, पवन जी बस 2 मिनट रुक जाइए, पहले मेरे को ये पूरा कर लेने दीजिए, उसके बाद मैं आपका पॉइंट पढ़ लेता हूँ। मैं ये बोल रहा हूं कि कैंसलेशन क्लॉज है मतलब ये पैसा लौटाना पड़ सकता है, पर अगर मुझे 36 मंथ्स में लौटाना है, अगर मुझे 36 मंथ्स में लौटाना है, ये कंडीशन हो गई, तो मुझे कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करना पड़ेगा, तो मुझे कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करना पड़ेगा। कॉन्ट्रैक्ट पूरा करने पे ये 36 मंथ्स में लौटाना है, अदरवाइज कैंसिलेशन क्लॉज है, पैसा इमीडिएट लौटाना पड़ेगा। तो कैंसिलेशन क्लॉज होता है तो हमेशा पॉइंट को उल्टा पढ़ना पड़ता है। ऐसा नहीं कि वैसे तो 36 मंथ्स में लौटाना है पर कैंसिल कर दिया तो इमीडिएट लौटाना पड़ेगा, ऐसा नहीं पढ़ना, हमेशा उल्टा पढ़ना कैंसिलेशन क्लॉज से। वैसे तो पैसा इमीडिएट लौटाना है पर अगर कॉन्ट्रैक्ट पूरा करता हूं तो 36 मंथ्स में लौटाऊंगा, ठीक है। तो कंडीशन क्या है, कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करना। कंडीशन है कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करना। ऐसे में मैं इसको क्या बोलूंगा बताइए, करंट की नॉन करंट? ऐसे में क्या बोलूंगा, sir I purchase your previously recorded batch and my attempt is due in May 22, is there any addition sir to that batch and current batch? नहीं पवन जी सेम ही है, आपको दिक्कत नहीं होगी। ये बैच थोड़ी स्लो चलेगी पवन जी, ये 60 डेज बैच है, आपने जो रिकॉर्डिंग परचेज की है वो मेरी 40 डेज बैच है, तो 20 डेज का डिफरेंस है। <clears throat> ये थोड़ी स्लो चलेगी उससे। नहीं सब लेक्चर्स यूट्यूब पे नहीं आएंगे विशाल जी, बस आज का लेक्चर आखिरी है जो हम यूट्यूब पे ले रहे हैं। हाँ भाई, तो मिलिंद जी का कहना है कि करंट है। सचिन जी, पारस जी बताइए। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ नॉन कैंसिलेबल, ठीक है, करंट बोल देंगे। अब देखो कैंसलेशन का क्लॉज है, कैंसलेशन का क्लॉज है, पर पैसा 6 महीने में लौटाना पड़ेगा। जिस दिन आपने कैंसिल किया उस दिन से कैंसिल किया तो पैसा लौटाना पड़ेगा 6 महीने के अंदर अंदर। करंट या नॉन करंट, सोच समझ के बताइएगा, सोच समझ के आंसर कीजिए। कैंसिलेशन क्लॉज है, आप चाहें तो कैंसिल कर सकते हैं, पर अगर कैंसिल किया तो 6 महीने बाद पैसा लौटाना पड़ेगा, ठीक है। कैंसिल किया तो 6 महीने बाद पैसा लौटाना पड़ेगा। बहुत सोच समझ के, उल्टा ही पढ़ना है आपको, आपको उल्टा पढ़ के देखना पड़ेगा कि क्या हो रहा है, ठीक है, करंट या नॉन करंट। हाँ भाई, तो पारस जी ने बोला है कि सर ये तो करंट है। बाकी के लोग, मिलिंद जी, सचिन जी और भी जो लोग हमारे साथ जुड़े हैं, बहुत कम लोग आंसर कर रहे हैं, बाकी के लोग क्या कर रहे हैं यार, सो मत मेरी क्लास में आके। कंडीशन तो है, सो इट इज करंट। पारस जी को लग रहा है नॉन करंट है।
तो देखो उल्टा पढ़ना सिखाऊं, अब मैं बोलूंगा वैसे तो ये पैसे मुझे 6 महीने में लौटाने हैं, वैसे तो ये पैसे मुझे 6 महीने में लौटाने हैं, पर अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट पूरा करता हूं तो 36 मंथ्स में लौटाना पड़ेगा। करंट 6 महीने तो विद इन 12 मंथ्स ही है ना, 6 महीने तो विद इन 12 मंथ्स होता है, है ना। <coughs> चलो चौथा पॉइंट, कैंसलेशन क्लॉज है पर अगर कैंसिल किया तो 16 महीने में लौटाना पड़ेगा। 16 महीने में, अगर इसका आंसर दे दिया मतलब समझ गए, अगर इसका आंसर दे दिया मतलब समझ गए। कैंसलेशन क्लॉज है पर अगर कैंसिल किया तो कैंसलेशन डेट से 16 महीने के अंदर अंदर पैसा लौटाना पड़ेगा। करंट या नॉन करंट, सोच समझ के बताइए। ऑपरेटिंग साइकिल 15 मंथ्स में लिख चुका हूं ऑलरेडी, ठीक है। पारस जी इसका आंसर करने की कोशिश कीजिएगा। <clears throat> बाकी सब भी, आशुतोष जी, रितेश जी, मिलन जी, सचिन जी और भी जो लोग हमारे साथ जुड़े। नॉन करंट कहना है मिलिंद जी का, आशुतोष जी का कहना है कि सर ये करंट है, सचिन जी का कहना है नॉन करंट है, रितेश जी का कहना है कि नॉन करंट है। पारस जी आंसर नहीं करेंगे इस बार। चलो उल्टा पढ़ना है। वैसे तो ये पैसे 16 महीने में लौटाने हैं, वैसे तो ये पैसे 16 महीने में लौटाने हैं, पर अगर मैं इसे कैंसिल नहीं करता हूं तो 36 मंथ। अरे 16 महीने ऑपरेटिंग साइकिल से ज्यादा है, नॉन करंट, ठीक है, नॉन करंट, ठीक है। आशुतोष जी ध्यान दीजिएगा, आपने गड़बड़ की है। <coughs> नॉर्मल पीरियड ही 16 महीने का है तो नॉन करंट, ठीक है। चलिए this will be more than sufficient, screenshot ले लीजिएगा। थोड़ा इस क्वेश्चन को अल्टर करते हैं। अगर ये लाइबिलिटी की जगह एसेट होता, अगर ये लाइबिलिटी की जगह एसेट होता तो पॉइंट नंबर 2 पॉइंट नंबर 3 के आप अभी भी करंट बोलते। अगर ये लाइबिलिटी नहीं होता एसेट होता, आपने सिक्योरिटी डिपॉजिट दिया है 36 मंथ्स कॉन्ट्रैक्ट का, ठीक है, आपने सिक्योरिटी डिपॉजिट दिया है, एसेट है, तो भी क्या पॉइंट नंबर 2 पॉइंट नंबर 3 में आंसर करंट होता या आपका आंसर नॉन करंट हो जाता? बताइए। सेम कैंसिलेशन क्लॉज है, ठीक है। <clears throat> तो एसेट के एंगल से, लाइबिलिटी के एंगल से तो ये आंसर पूरा डिस्कस हो गया हमारा। एसेट के एंगल से आप क्या बोलेंगे?
<clears throat> और अभी भी कंफ्यूजन है तो बताइएगा, एग्जाम आपको देना है तो ये मेरी एक बात ध्यान में रखिए, एग्जाम मुझे नहीं देना है, एग्जाम आपको देना है। मैं समझा के चले जाऊंगा, अगर आपको लगता है कि नहीं नहीं समझा आपको, ठीक है, और आप बोलते हैं चल छोड़ जाने दे इस कंसेप्ट को, और यही कंसेप्ट एग्जाम में आ गया तो आपके चार मार्क्स गए। तो जब तक नहीं समझ में आता है तब तक के पूछिए, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ भाई, तो पारस जी का कहना है सर ऐसे में ये दोनों नॉन करंट हो जाते। मिलिंद जी का कहना है सर आंसर तो सेम ही होता, करंट ही रहता। If company expects completion then current. अच्छा, कंपनी एक्सपेक्ट कर रही है कंप्लीट होने पे तो करंट हो जाएगा रितेश जी, ये तो मतलब अरे एक्सपेक्ट कर रही है कंप्लीट होना तो थर्टी सिक्स मंथ्स हो गया, ठीक है। चलिए, तो आप में से कई लोगों ने बोला हाँ सर सेम ही होगा, करंट नहीं, नॉन करंट, ठीक है। आप लोग गलत हैं ऐसा मत सोचिए कि अरे यार हमने आंसर गलत दे दिया। अब ये सोचिए कि ये पॉइंट का डिफरेंस इस पॉइंट पे क्लिक होना जरूरी है। ये जो डी वाला पॉइंट है जो हमने पढ़ा कि unconditional right to defer the settlement beyond twelve months वाला जो पॉइंट है हमारा डी वाला, ये पॉइंट एसेट के लिए है ही नहीं दिया हुआ। एसेट वाले साइड में ऐसा कोई पॉइंट ही नहीं दिया हुआ है। Unconditional right to defer beyond twelve months वाला कोई पॉइंट एसेट साइड में दिया हुआ ही नहीं है। इसका मतलब आंसर नॉन करंट हो जाएगा। अगर ये एसेट है और कैंसिलेशन क्लॉज है, हमको फर्क ही नहीं पड़ता, हम इसे नॉन करंट ही बोलेंगे क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट थर्टी सिक्स मंथ्स का है। कॉन्ट्रैक्ट नॉर्मली थर्टी सिक्स मंथ्स का है, इसलिए हम इसे नॉन करंट ही बोलेंगे। हाँ, आपने कैंसिलेशन क्लॉज हिट कर दिया, आपने सामने वाले को बोल दिया कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर, तो आप करंट बोलिए ना। जब तक आपने कैंसिल किया नहीं तब तक ये नॉन करंट ही है, क्योंकि एसेट के अंदर में डेफर करने वाला पॉइंट लिखा ही नहीं गया है, ठीक है। तो as long as it is liability, मैं यहाँ पे एक लाइन खींच देता हूं, मैं यहाँ लिख देता हूं कि अगर ये लाइबिलिटी है तो कहानी ये थी, पर अगर ये एसेट है, सिक्योरिटी डिपॉजिट हमने दिया है, हमने लिया नहीं है, तो इन ऑल केसेस हमारा आंसर नॉन करंट ही रहेगा, करंट नहीं होने वाला है, ठीक है। <clears throat> Clear? Sachin जी, रितेश जी, आपका आंसर जितना आपने बोला वो पार्टली गलत है। यार मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं पर मैंने अभी कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल नहीं किया तो मैं उसे करंट दिखा दूंगा, इससे तो आपके स्टेक होल्डर को पता चल जाएगा कि आप कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करने वाले हैं। मतलब ऐसा कोई जनरली करेगा नहीं, तो थियोरेटिकली सही लगता है वो पर प्रैक्टिकली गलत है, ऐसा कोई करेगा नहीं, ठीक है। तो मिलिंद जी, I hope आपको समझ में आया होगा, सचिन जी समझ में आया होगा। अभी भी कोई दिक्कत है तो बताइए, क्योंकि एसेट में डेफर करने वाले पॉइंट ऐसा कोई दिया ही नहीं कि अगर आप डेफर कर सकते हैं अनकंडीशनली तो ही हम इसे नॉन करंट बोलेंगे, नहीं तो हम इसे करंट बोलेंगे। इतना सोचना ही नहीं है, सिंपल कहानी है। कॉन्ट्रैक्ट थर्टी सिक्स मंथ्स का है, कैंसिलेबल क्लॉज हो या ना हो, हम इसे नॉन करंट ही दिखाएंगे, ठीक है। सिंपल है, एकदम सिंपल आंसर है एसेट के एंगल से। लाइबिलिटी के एंगल से हमको सोचना पड़ता है।
बताइए। और यहाँ तक कुछ भी पूछना है तो पूछिए, क्योंकि करंट नॉन करंट बाइफर्केशन हम लोग यहाँ पे एंड कर रहे हैं। ये वो पॉइंट है जहाँ हमने करंट नॉन करंट बाइफर्केशन पूरे तरीके से सीख लिया। क्वेश्चन में क्या क्या दिया हुआ था हम वो पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन में पहला बोल रहा था company wants to present trade receivable, जो पहला वाला पॉइंट था वो trade receivable as current despite these are receivable in 15 months. 15 महीने में मिलने वाले हैं, कंपनी करंट दिखाना चाहती है, दिखा सकती है क्या? हाँ, क्योंकि ऑपरेटिंग साइकिल 18 महीने का था। बी वाला point, the company want to present trade payable as non current despite the fact that this is due within operating cycle. Operating cycle में ड्यू है फिर भी कंपनी उसे नॉन करंट दिखाना चाहती है, ठीक है, दिखा सकती है क्या? मेरे हिसाब से हाँ, पर इंस्टीट्यूट ने इसे करंट बोल के रखा है, तो यहाँ पे हमारा आंसर अलग अलग है इंस्टीट्यूट के साथ। सी, जो सिक्योरिटी डिपॉजिट है 5 करोड़ का मेड बाय द कंपनी, हमने जो सामने वाले को पैसे दे के रखे हैं, with the company will be presented as current. हाँ, क्योंकि वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं ना, क्योंकि वो कॉन्ट्रैक्ट में वो पैसा 18 महीने प्लस 6 महीने बाद हमको मिलने वाला है, प्लस 6 महीने के बाद मिलने वाला है, तो उस केस में नॉन करंट हो जाएगा। चौथा वाला पॉइंट, जो हमने डिपॉजिट लिया है क्या वो नॉन करंट है, should be presented as non current? No, वो करंट दिखेगा, वो नॉन करंट नहीं दिख सकता। तो ये पूरा का पूरा पॉइंट हम लोगों का डिस्कस हो चुका है, ये क्वेश्चन हमने पूरे तरीके से कंप्लीट कर दिया। हम वापस पीछे आते हैं, कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं करंट नॉन करंट के इंस्टीट्यूट की तरफ से, वो देखना है हमको। हम्म, इलस्ट्रेशन 8 से शुरू होगा। सर एग्जाम में how we get the hint कि क्वेश्चन किसके एंगल से पूछा गया है। अब देखिए क्वेश्चन जैसे हम लोग अभी पढ़ रहे हैं तो क्वेश्चन में सबसे पहले तो ये आइडेंटिफाई करना है कि एसेट की लायबिलिटी। तो जब मैंने स्टार्ट किया था ये क्वेश्चन तो मैंने आप लोगों को क्या बोला था, देखिए आप पैसे दे रहे हैं कि आपको मिल रहा है, आपको मिल रहा है तो लायबिलिटी है, आप दे रहे हैं तो एसेट है, क्योंकि आपने दे दिया, अब फ्यूचर में आपको वापस मिलेगा तो एसेट है। आज आपको मिला है, आज आप आज के एंगल से सोचते हैं आप लोग, अरे मिल रहा है तो एसेट है, आप फ्यूचर के एंगल से सोचिए, आज तो मिल गया मेरे को लौटाना पड़ेगा तो लायबिलिटी है, आज देना पड़ रहा है तो फ्यूचर में वापस मिलेगा, सिक्योरिटी डिपॉजिट है ना, वापस मिलेगा, एसेट है। तो आपको पहले ये देखना पड़ेगा एसेट है कि लायबिलिटी, आप आइडेंटिफाई करेंगे, फिर उसके बाद में वो 4 पॉइंट से आप कंपेयर करेंगे, ऐसा होता है, ठीक है। तो चलिए आइए, illustration 8 is on page number 2.38। First April 2003 Charming Limited issued 1 lakh rupees 10 10 lakh bonds. On 1st April each year, each year interest is fixed at 8% payable on outstanding capital loan. हर साल इंटरेस्ट 8% पे करना है 1st अप्रैल को। On 1st April each year, Charming Limited has contractual obligation to redeem 10,000 bonds of 10 each. ऊपर 10 लाख रुपए का लोन लिया था, दस हज़ार बॉन्ड्स हर साल फर्स्ट अप्रैल को लौटाना है, हर साल फर्स्ट अप्रैल को दस हज़ार बॉन्ड रिडीम करने पड़ेंगे, यानी एक लाख रुपए, एक लाख रुपए, ठीक है। अब हम आ गए थर्टी फर्स्ट मार्च 2004 में, यानी एक साल हुआ है, एक साल हुआ है। हर साल फर्स्ट अप्रैल को, यानी पहला पेमेंट फर्स्ट अप्रैल 2004 को होगा। हम इंटरेस्ट भी पे करेंगे एट परसेंट से और प्रिंसिपल भी रीपे करेंगे। तो अब मुझे आप ये बताइए, पहले तो इंटरेस्ट का अमाउंट कितना है, प्रिंसिपल करंट, इंटरेस्ट करंट है या नॉन करंट, प्रिंसिपल करंट है या नॉन करंट, इसके ऊपर कल हम लोगों ने डिस्कशन किया था। तो आज मैं आप लोगों से आंसर एक्सपेक्ट कर रहा हूं इसके ऊपर। मैंने आपको कहा था ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, ये देखिए इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल में भी ये क्वेश्चन दिया हुआ है। ट्राई टू आंसर, इंटरेस्ट का अमाउंट कितना है, करंट या नॉन करंट, प्रिंसिपल करंट या non current, please try to answer this. चलिए, तो इस बार अब मैंने आंसर नहीं करना चाहिए, कायदे से आप लोगों ने ही आंसर करना चाहिए। तो मिलिंद जी ने बोला है sir nine lakh rupees non current है, ठीक है, इंटरेस्ट का अमाउंट करंट है, इंटरेस्ट का अमाउंट बता दीजिएगा। और बाकी के लोग क्या कर रहे हैं यार, आप आंसर नहीं करोगे तो कैसे चलेगा, एग्जाम में तो आंसर आपको ही करना है ना। देखो दस लाख रुपए का लोन है, एट परसेंट के हिसाब से अस्सी हज़ार रुपये का इंटरेस्ट हो रहा है, बराबर। अब लोन के दो टुकड़े कर दीजिए, एक लाख रुपए फर्स्ट अप्रैल को लौटाना पड़ेगा और नौ लाख रुपए, एक लाख अभी पे नहीं किया है, फर्स्ट अप्रैल को पे करोगे, थर्टी फर्स्ट मार्च को पे नहीं किया है, फर्स्ट अप्रैल को पे करोगे, तो एक लाख पे करना और नौ लाख रुपए उसके बाद पे करना है। समझ में आया? तो अस्सी हज़ार करंट, एक लाख का प्रिंसिपल जो पे करना है वो करंट, और नौ लाख रुपए नॉन करंट। ये एक लाख अभी पे नहीं हुए हैं, ये याद रखिएगा। तो इंटरेस्ट अस्सी हज़ार करेक्ट, वन लाख का एट परसेंट अस्सी हज़ार का इंटरेस्ट करेक्ट। पारस जी, हाँ दो टुकड़े करने पड़ेंगे पारस जी, ध्यान में रखना है, ठीक है।
Loan 1 lakh current, 9 lakh non current, correct Ritesh ji. चलो बढ़िया, ठीक है, यहाँ तक समझ गए। ये पहला क्वेश्चन था, ये क्वेश्चंस आने चाहिए आप लोगों को, ठीक है। ये श-, इस चैप्टर से इन सब ये ऑपरेटिंग साइकिल वाले पार्ट से क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, तो ये आप लोगों को आना चाहिए। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला वाला, ये जो आपको पीरियड दिया हुआ है ये पूरा का पूरा पीरियड आपका ऑपरेटिंग साइकिल बताता है, सिर्फ ऐड कर देना ऑपरेटिंग साइकिल बन जाएगा। तो यहाँ पे 3 और 1 4 5 9 और 14 मंथ्स। अब वो आपको क्वेश्चन पूछता है ट्रेड पेएबल 12.5 मंथ्स का है कि करंट या नॉन करंट, तो इजी क्वेश्चन है, ये आप लोग खुद अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। इलस्ट्रेशन 10, आपके दो बिजनेस है, दो बिजनेस रहेंगे मतलब दो ऑपरेटिंग साइकिल्स हो गए, एक है रियल एस्टेट, एक है मैन्युफैक्चरिंग। रियल एस्टेट का ऑपरेटिंग साइकिल 4 साल है, मैन्युफैक्चरिंग का 15 मंथ्स है। रियल एस्टेट 4 साल, मैन्युफैक्चरिंग 15 मंथ्स। तो अब वो बोल रहा है करंट नॉन करंट बाइफर्केशन के लिए 15 मंथ्स देखेंगे कि 4 साल, सवाल ये, ठीक है, 15 मंथ्स देखेंगे या 4 साल, बस ये सवाल पूछा गया है कि अब हम लोगों को करंट नॉन करंट बाइफर्केशन कैसे करना है, ठीक है। चलिए ये बता देता हूँ, सिंपल कहानी है भाई। जो रियल एस्टेट से रिलेटेड एसेट लाइबिलिटीज है उनके लिए 4 इयर्स देखेंगे, जो मेरे मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड एसेट लाइबिलिटी है उनके लिए 15 मंथ्स देखेंगे। जो दोनों में कॉमन है, मतलब जो रियल एस्टेट के लिए भी कंज्यूम हुआ होगा, जैसे कुछ लोन होते हैं ना, कुछ लोन रियल एस्टेट में भी कंज्यूम हो सकते हैं, मैन्युफैक्चरिंग में भी कंज्यूम हो सकते हैं। अगर ऐसा कोई लोन है तो लोन को बाइफर्केट कर दीजिए, नॉर्मली बाइफर्केट कर दीजिए। अगर बाइफर्केटेबल है तो 4 इयर्स 15 मंथ्स में, पर अगर बाइफर्केटेबल नहीं है तो फिर जनरली हम उसमें हायर साइड पकड़ लेते हैं 4 इयर्स जनरली। जहां लोन बाइफर्केटेबल नहीं है, नहीं बता सकता, जैसे ओडी लेके रखा है, अब ओडी कितना रियल एस्टेट के लिए यूज़ कर रहा हूँ, कितना मैन्युफैक्चरिंग में बता नहीं पा रहा हूँ। नॉर्मली ऐसा होगा नहीं, आप बता देंगे, क्योंकि बैंक लोन ओडी अगर देता है तो स्पेसिफिक चीज़ के लिए देता है। पर अगर आप नहीं बता पा रहे तो फिर पूरे के लिए 4 इयर्स ले लीजिए जो दोनों में यूज़ होता है, ठीक है। हाँ, बस बिजनेस वाइज करेक्ट आशुतोष जी। चलो looking at the next one, an entity has placed certain deposits with parties, has placed certain deposits with parties. Asset या लायबिलिटी आप पहले ये बता दीजिए। How the following deposit should be classified, current या नॉन करंट। तो करंट नॉन करंट बाइफर्केशन के ऊपर बाद में जाएंगे, पहले तो आप ये बताइए आपने डिपॉजिट किसी के पास रखे हैं, एसेट है या लायबिलिटी है, पहले ये आइडेंटिफाई करना सीखिए। अगर आप ये आइडेंटिफाई करना सीख गए तो फिर बाद में करंट नॉन करंट अपन आराम से कर लेंगे, ठीक है। अभी एकदम थियोरेटिकल क्वेश्चन है तो थियोरेटिकली आंसर करना है। बताइए एसेट या लायबिलिटी, ए I L लिखिए, ज़्यादा मेहनत मत कीजिएगा।
हाँ भाई, मिलिंद जी का कहना है कि सर ये एसेट है, तो आप लोग आइडेंटिफाई करना सीख गए कि ये एसेट है। अब देखिए मैंने इलेक्ट्रिसिटी डिपॉजिट दिया है, इलेक्ट्रिसिटी के लिए हम सब मीटर के लिए इलेक्ट्रिसिटी डिपॉजिट देते हैं। क्या लगता है ये करंट होना चाहिए non current? Try to answer. Electricity meter के लिए आप डिपॉजिट देते हैं ना, तो ये वो डिपॉजिट देके रखा है, ये करंट होना चाहिए नॉन करंट। टेंडर डिपॉजिट, अब हम जो कॉन्ट्रैक्ट्स देते हैं या लेते हैं, ठीक है, तो कॉन्ट्रैक्ट देते हैं तो उसमें सिक्योरिटी डिपॉजिट मिलता है, लेते हैं तो सिक्योरिटी डिपॉजिट देते हैं, तो हमने कॉन्ट्रैक्ट्स लिए होंगे, जो कॉन्ट्रैक्ट लिए हैं उनमें टेंडर डिपॉजिट्स दे के रखे हैं। तो आपको क्या लगता है जो कॉन्ट्रैक्ट्स हमने लेके रखे हैं उसके लिए जो सिक्योरिटी डिपॉजिट मिले हैं, बिजनेस के अंदर हम लोग कॉन्ट्रैक्ट लेते रहते हैं, ये नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में करंट होना चाहिए नॉन करंट, बी वाला पॉइंट, ठीक है। <clears throat> तीसरा वाला पॉइंट, जीएसटी डिपॉजिट हमने पे करके रखा है, ये डिस्प्यूट में है, डिस्प्यूट में मतलब हमारा केस चल रहा होगा जीएसटी डिपार्टमेंट के साथ में, ठीक है, और जीएसटी पेमेंट अंडर डिस्प्यूट, तो ऐसे में जो हम लोगों ने पेमेंट करके रखा है वो पेमेंट जीएसटी के अंदर जो भी डिपॉजिट वगैरह देके रखा है, नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में हमने करंट बोलना चाहिए, नॉन करंट बोलना चाहिए। हाँ भाई, तो एग्जाम डेज का कहना है नॉन करंट, मिलिंद जी का कहना है कि नॉन करंट, रितेश जी का कहना है नॉन करंट, शाबाश, ये तो नॉन करंट है, ये आप लोगों ने एकदम सही बोला कि इलेक्ट्रिसिटी डिपॉजिट तो नॉन करंट है, बहुत बढ़िया, very good. Tender deposit normal circumstances में क्या लग रहा है? टेंडर डिपॉजिट बी के लिए क्या बोलेंगे और सी के लिए क्या बोलेंगे, ठीक है। अब देखिए बी नॉर्मली करंट होगा, क्यों? जो हमारा ऑपरेटिंग साइकिल होता है वो टेंडर के जैसा ही होता है। आप में से किसी एक जन ने पहले हम लोगों ने जब क्वेश्चन में वो थर्टी सिक्स मंथ्स किया था तो आपने बोला था ना सर ऑपरेटिंग साइकिल भी तो चेंज हो गया, वो कंसेप्ट यहाँ लगाना है क्योंकि ये थियोरेटिकल क्वेश्चन है, थियोरेटिकल क्वेश्चन है। तो जो टेंडर डिपॉजिट है वो जनरली ऑपरेटिंग साइकिल के विदिन ही रहता है, टेंडर का जो पीरियड रहेगा उतने ही पीरियड का डिपॉजिट रहेगा, तो ये ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर ही एडजस्ट हो जाएगा, तो इसे हम लोग जनरली इसीलिए करंट बोलते हैं, ये नॉन करंट नहीं होते हैं, ठीक है। अब आखिरी वाला मेरे हिसाब से नॉन करंट होता है, देख लेता हूँ इंस्टीट्यूट की तरफ से क्या लिखा है, depend on facts and circumstances. अगर आपको लग रहा है कि बारह महीने में मिल जाएगा तो करंट, अदरवाइज नॉन करंट। अब मैं नॉर्मली इसे नॉन करंट बोलता हूँ, मेरा रीजन नॉन करंट का ये होता है कि जीएसटी डिस्प्यूट कब रिजॉल्व होगा ये हम नहीं जानते, ये डिपार्टमेंट के हाथ में है, हम क्या कर लेंगे इसमें, तो इसीलिए हम लोग इसको नॉर्मली नॉन करंट बोलते हैं। पर जहाँ वो टाइम बाउंड होता है कि हाँ ये केस को इतने पीरियड में क्लोज करना पड़ेगा, वो सब कहानी अलग है। अब उसके बाद में भी वो केस हमारे फेवर में रहेगा नहीं रहेगा हमको क्या मालूम, तो मैं नॉर्मली इसे नॉन करंट ही ट्रीट करता हूँ, ठीक है। एग्जाम में आंसर आपको कैसे देना आप देख लीजिए।
मैं तो अगर मैं आपकी जगह बैठा हूं तो मैं आंसर भी एक ही एंगल से दूंगा, दोनों एंगल से नहीं दूंगा। मैं तो यही आंसर देता था, मतलब अब देखिए आप तो आपने पढ़ लिया इंस्टीट्यूट का आंसर तो आप सेम आंसर दे सकते हैं, पर कभी कोई ऐसा क्वेश्चन आ गया जो इंस्टीट्यूट ने के बुक्स में नहीं है, तो ऐसे में आंसर कैसे देना मैं ये बता रहा हूँ। तो जीएसटी डिस्प्यूट के केस में मैं सिंपली लिख देता था कि ये डिस्प्यूट है, we don't know whether when it will be cleared, it is in the hands of GST department. दूसरा पॉइंट मैं ये लिखता था ये हमारे फेवर में रहेगा या नहीं रहेगा, हम तो इसके लिए भी श्योर नहीं है। तो इसीलिए ऐसे अमाउंट्स को मैं जनरली नॉन करंट ही बोलूंगा, मैं ऐसे करंट नहीं बोलूंगा, ठीक है। चलिए <clears throat> आगे बढ़ते हैं। बारह ट्वेल्थ वाला जाने दीजिए, आप खुद पढ़ लीजिएगा, सिंपल है। थर्टींथ वाले पे आइए। An entity has taken a loan from the bank, आपने बैंक से लोन लेके रखा है जो नाइन, नाइन मंथ्स के अंदर लौटाना है from reporting date. Reporting date से नौ महीने के अंदर ये पैसा लौटाना है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आपने लोन लिया है, लायबिलिटी नाइन मंथ्स के अंदर आपको लौटाना है। Prior to reporting date, entity and the bank enter into an agreement whereby existing outstanding loan, आपने एग्रीमेंट कर लिया है, आपने एग्रीमेंट कर लिया है कि एग्जिस्टिंग आउटस्टैंडिंग लोन, जो हमारा एग्जिस्टिंग लोन है, ये अनकंडीशनली रोल ओवर हो जा रहा है for a period of five years. हमने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया कि अब हम इस लोन को पांच साल बाद रिपे करेंगे। तो वैसे तो नौ महीने में रिपे करना था, पर हमने रोल ओवर कर दिया कि अब हम इसे पांच साल बाद लौटाएंगे। रिपोर्टिंग डेट के पहले कॉन्ट्रैक्ट हो गया है, कॉन्ट्रैक्ट हो गया है। ये लोन को करंट बोलेंगे या नॉन करंट बोलेंगे, बताइए। ये लोन करंट है या नॉन करंट है, <clears throat> बताइए बताइए, ट्राई टू आंसर। <clears throat> इस क्वेश्चन के बाद वाले क्वेश्चंस फिर वापस से आपका डी पॉइंट जो लाइबिलिटी का था उसे टेस्ट करना शुरू करेंगे, ठीक है। हाँ भाई, तो ये आपके लिए नॉन करंट हो गया, ये आपके लिए नॉन करंट हो गया, है ना। एग्जाम डेज का भी यही कहना है, मिलिंद जी का भी यही कहना है, बहुत बढ़िया। Will your answer be different if, ध्यान दीजिए B point, will your answer be different if new facilities agreed upon after the reporting period. हम रिपोर्टिंग डेट के बाद अगर ये एग्रीमेंट करते, यानी थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद अगर हम ये एग्रीमेंट करते, तो हम इसे करंट बोलते या नॉन करंट बोलते? ठीक है, बहुत बढ़िया, सभी लोगों का आंसर नॉन करंट है, बहुत बढ़िया। बी वाले पॉइंट के बारे में बताइए अब, अगर हम ये कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड कर रहे हैं, हम ये थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद अगर हम ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो हम इस लोन को थर्टी फर्स्ट मार्च पे प्रेजेंटेशन में करंट बोलते हैं या नॉन करंट बोलते हैं? यानी थर्टी फर्स्ट मार्च को तो ये नौ महीने में पेबल था, पर थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद लेट से सेकेंड अप्रैल को ही हमने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया पांच साल में पे करने का, तब क्या बोलते हैं आप इसे, करंट या नॉन करंट?
तो मास्टर जी का कहना है कि सर ये करंट हो जाएगा, रितेश जी का कहना है कि करंट हो जाएगा, शाबाश, ऐसे में हम इसे करंट बोलेंगे। ये पॉइंट के ऊपर मुझे वापस आना है, मुझे याद दिलाना, मैं इसके बाद आपको एक कंसेप्ट पढ़ाने वाला हूँ, उस कंसेप्ट के बाद में आप लोगों को ध्यान में रखना पड़ेगा, हमें इस पॉइंट को वापस डिस्कस करना है, मैं भूल जाता हूँ क्योंकि वापस इस पॉइंट पे आना जनरली, ठीक है। हाँ ये करंट है, सही जा रहे हैं आप लोग एकदम। सी पॉइंट पे ध्यान दीजिए, आपका आंसर अलग होता क्या अगर एग्जिस्टिंग फैसिलिटी एक बैंक से है और ये 5 साल का रिन्यूअल दूसरे बैंक से है। फॉर एग्जाम्पल मैंने एसबीआई से लोन लेके रखा है जो मुझे 9 महीने में लौटाना है, आईसीआईसीआई उस बोलता है कि इस लोन को मैं टेक ओवर करके हम लोग 5 साल में, अ, एक्सटेंड कर रहे हैं। मतलब क्या, 31 मार्च के पहले मैंने आईसीआईसीआई बैंक के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लिया कि भाई आप ये मेरा 9 महीने का लोन टेक ओवर कर लेना और 5 साल इसे एक्सटेंड कर देना। यानी नॉर्मल है कि 9 महीने तक के बाद एसबीआई को मैं पे नहीं करूंगा, आईसीआईसीआई बैंक पे कर देगा और अब मेरे बुक्स के अंदर में लोन आईसीआईसीआई बैंक का आ जाएगा। यानी एग्जिस्टिंग फैसिलिटी 9 महीने का एसबीआई के साथ चल रहा है और अब आईसीआईसीआई के साथ कॉन्ट्रैक्ट हो गया कि यही लोन टेक ओवर होकर उनके साथ 5 साल का हो जाएगा। अब ये लोन जो मेरे बुक्स में दिख रहा है ये मैंने करंट मानना चाहिए कि नॉन करंट मानना चाहिए, सोच समझ के आंसर कीजिएगा, सोच समझ के आंसर कीजिएगा कि अब दो अलग-अलग बैंक्स है, 5 साल का रिन्यूअल दूसरी बैंक के साथ हुआ है और एग्जिस्टिंग फैसिलिटी 9 महीने वाली दूसरे बैंक के साथ है, करंट या non current, try to answer this. Master ji 3000 fees है अपनी, नॉन करंट हो जाएगा, old loan current, new loan non current, चलिए बहुत बढ़िया। अब हम इसे करंट बोलेंगे, बस इसे ओल्ड लोन न्यू लोन में स्प्लिट मत कीजिए। मेरे बुक्स में किसका लोन दिख रहा है, मेरे बुक्स में किसका लोन दिख रहा है, एसबीआई कि आईसीआईसीआई? सोच सोच के देखिए भाई। मैंने आईसीआईसीआई को बोला कि देखो अभी मेरे बुक्स में एसबीआई का लोन है, 9 महीने बाद तुम इसे टेक ओवर कर लेना, अब मैं एसबीआई को कुछ नहीं दूंगा, मैं तुम्हें 5 साल बाद पैसे लौटाऊंगा। तो मेरे बुक्स में तो फिलहाल सिर्फ एसबीआई का लोन दिख रहा है, मेरे बुक्स में सिर्फ एसबीआई का लोन दिख रहा है, आईसीआईसीआई का लोन दिख ही नहीं रहा अभी। अभी कहां दिख रहा है, अभी तो दिख ही नहीं रहा ना। तो एसबीआई को तो पैसा 9 महीने में देना है, वो मैं दूं या आईसीआईसीआई दे, बात तो वही है। आईसीआईसीआई मुझे पैसे देगा, मैं एसबीआई को दूंगा, या आईसीआईसीआई डायरेक्टली उनको पैसा दे दे, बात तो वही है। उनको तो पैसा 9 महीने में देना है, मेरे बुक्स में जो लाइबिलिटी दिख रही है वो तो 9 महीने में रिपे होने वाली है। ये करंट है, ये करंट है। <clears throat> जब आईसीआईसीआई टेक ओवर कर लेगा उसके बाद ये नॉन करंट हो जाएगी, यानी आज की डेट में तो ये लाइबिलिटी करंट है। तो आप ओल्ड लोन न्यू लोन करके नहीं बोल सकते कि दोनों पैसे नहीं मिल गए भैया आपको, आपके पास दोनों पैसे नहीं आए हुए हैं, समझ में आ रहा है? तो लोन आपके बुक्स में सिर्फ एक ही दिख रहा है, एसबीआई, एंड that is current. ठीक है, इसे ऐसे पढ़िएगा, अब आप में से कई लोग इसे कैसे पढ़ते हैं मैं बता रहा हूं, आपका इंटरप्रिटेशन क्या है। आपका इंटरप्रिटेशन ये है कि सर नई फैसिलिटी, नई बैंक आईसीआईसीआई ने एसबीआई से टेक ओवर कर लिया वो लोन, यानी आज ही आईसीआईसीआई ने एसबीआई को पैसे दे दिए है। आप लोग कभी भी जब ऐसा आंसर देते हैं ना तो ध्यान रखिए, एक तो क्वेश्चन में वैसा लिखा नहीं है, ये आप इंटरप्रेट कर रहे हैं, अज्यूम कर रहे हैं। कभी-कभी कुछ अजम्पशन हमको समझ में नहीं आता कि हम अजम्पशन ले रहे हैं। खुद सोचिए, अगर किसी बैंक से आपकी एक फैसिलिटी है जिसे आप 9 महीने पहले प्रीपे कर रहे हैं तो प्रीपेमेंट पेनल्टी नहीं लग जाएगी? अगर प्रीपेमेंट की बात होती तो वहां प्रीपेमेंट वर्ड यूज किया गया होता, यहाँ प्रीपेमेंट है ही नहीं। ठीक है, क्या बोला गया है? Entity and bank enter into agreement whereby existing outstanding loan will unconditionally roll, roll, prepay नहीं हो रहा है, रोल हो जाएगा into the new facility which expires after 5 years. ये रोल कब होगा? पर रोल तो 9 महीने बाद होगा, आज नहीं होगा ना। तो आज आपके बुक्स में आईसीआईसीआई का लोन नहीं दिख रहा है, आज आपके बुक्स में सिर्फ एसबीआई का लोन दिख रहा है। तो आज ये करंट है, आज ये करंट है। ठीक है। <clears throat> हाँ, मास्टर जी का कहना है कि सर रिजल्ट के बाद में बैच ले लेना। इस बार रिजल्ट के बाद में वाली जो बैच रहेगी वो इंग्लिश बैच रहेगी, ठीक है, जो लाइव रहेगी वो इंग्लिश बैच रहेगी रिजल्ट के बाद वाली। <clears throat> बस सिंपल इंग्लिश रखेंगे, वैसे भी एग्जाम में आंसर आप लोगों को इंग्लिश में ही देना है। चलो समझ में आ गया ये वाला क्वेश्चन? बड़े कुछ पूछना है तो पूछ लीजिए। डी वाला क्लॉज, अगर डी वाला क्लॉज आपने सही आंसर दे दिया, मतलब करंट नॉन करंट एकदम आप एक्सपर्ट बन चुके हैं उसके, इसका मतलब ये हो जाएगा। ठीक है, बी वाला एक्सप्लेन कर दो। देखो बी वाला तो सिंपल था, आपने थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद ये कॉन्ट्रैक्ट किया तो थर्टी फर्स्ट मार्च को तो पैसा 9 महीने में ही लौटाना था ना, तो ऐसे में तो करंट ही रहेगा, है ना सचिन जी। थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद अगर मैं बैंक के साथ में कॉन्ट्रैक्ट करता हूँ कि मुझे ये लोन 5 साल बाद लौटाना है, तो थर्टी फर्स्ट मार्च को तो कंडीशन ये थी कि 9 महीने में लौटाना है, तो थर्टी फर्स्ट मार्च को तो करंट ही रहेगा, है ना। चलो डी वाला देखो, सोच समझ के आंसर कीजिए। Will your answer in A be different if the new facility is not yet been tied with existing bank but has the potential? मैं चाहूं तो इसे 5 साल कर सकता हूं, मैंने किया नहीं है, बैंक ने मुझे ऑप्शन दिया है कि सर आप इसे 5 साल कर दीजिए, हमने अभी ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं किया है, बैंक ने हमें ऑप्शन दिया है, हम चाहें तो कर सकते हैं, पर थर्टी फर्स्ट मार्च तक के हमने ऑप्शन एक्सरसाइज नहीं किया है। यानी थर्टी फर्स्ट मार्च को तो हम बोल रहे हैं कि ये पैसा हम 9 महीने में लौटा देंगे, पर हमारे पास ऑप्शन है, हम चाहें तो 5 साल एक्सटेंड कर सकते हैं इसको। करंट या नॉन करंट, सोच समझ के आंसर कीजिए, सोच समझ के आंसर कीजिए। डी पॉइंट का इंटरप्रिटेशन तो मैंने बता दिया, आंसर आपको करना है। <clears throat> कीजिए कीजिए आंसर कीजिए, क्या लगता है?
<clears throat> नहीं बस आज और कल का बबलू जी, इसके बाद के नहीं, कल से कोई क्लास यूट्यूब पे नहीं होगी। करंट ही होता मिलन जी का कहना है, एग्जाम डेज का कहना है कि नॉन करंट होगा, बाकी लोगों का क्या कहना है यार। अरे एग्जाम डेज जी आप अपना आंसर बदल गए, करंट। सचिन जी का कहना है कि करंट होगा, हाँ भाई ये करंट होगा, ये करंट होगा, ठीक है। यहाँ पे कोई अनकंडीशनल राइट नहीं है to extend beyond 12 months, इसे अनकंडीशनल राइट के एंगल से मत पढ़ना, ठीक है। रितेश जी शायद उसी एंगल से पढ़ रहे हैं, नॉन करंट बोल रहे हैं। अरे अनकंडीशनल क्या है, एक्सटेंड करोगे तो इंटरेस्ट तो देना ही पड़ेगा, तो इंटरेस्ट तो कंडीशनल हो गया ना। आप एक्सटेंड कर सकते हो, कर दो, इंटरेस्ट देना पड़ेगा बैंक को, तो इंटरेस्ट तो कंडीशन होती है ना, है ना। तो इसे करंट ही बोलेंगे, इसे नॉन करंट नहीं बोलेंगे, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। Ritesh ji I hope it is clear. यहाँ पे आ जाइए। अब देखिए मैं आपको एक कहानी बताता हूँ और उस कहानी से रिलेटेड हम लोग कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे अब। चलिए चलिए देखो, आपके बुक्स में एक लोन है, ठीक है। ये loan by nature non current है, नॉर्मल 5 साल में लौटाना है। पर इस लोन में एक कंडीशन, कंडीशन ये है कि स्टॉक स्टेटमेंट टाइम पे देते रहना, बराबर है। डेटर्स की डिटेल टाइम पे देते रहना within 30 months from due date, interest time पे पे करते रहना 30 डेज फ्रॉम ड्यू डेट, यही सब रहता है कंडीशंस। अगर इनमें से कोई भी कंडीशन आपने फुलफिल नहीं की, if not satisfied, उस केस में लोन रीपेबल ऑन डिमांड हो जाएगा, ठीक है, समझ गए आप, लोन रीपेबल ऑन डिमांड हो जाएगा। अब देखो लोन मेरे बुक्स में दिख रहा है 31 जनवरी 2021 इंटरेस्ट ड्यू हुआ लेट्स से 1 लाख रुपए का लोन के ऊपर। ये इंटरेस्ट मुझे पे करना है बाय 28 फेब 2021, बराबर 28 फेब 2021 तक के मुझे पे कर देना है। हमने नहीं पे किया, ठीक है। ये जो लोन है ये 5 साल का लोन था, लोन 10 लाख रुपए 5 साल का लोन था, ये 100 लाख कर देते हैं इसको, 5 साल का लोन था। अब आप मुझे बताइए मेरी तरफ से डिफॉल्ट हुआ है 31 मार्च 2021 तक के ये इंटरेस्ट तो मैंने पे किया ही नहीं है। What do you think, ये लोन मैंने करंट दिखाना चाहिए कि नॉन करंट दिखाना चाहिए? ऊपर मैंने आपको कहानी समझा दी थी, अगर जो इंटरेस्ट ड्यू होता है आपने ड्यू डेट तक नहीं पे किया या जो भी होगा तो लोन रीपेबल ऑन डिमांड हो जाएगा, ठीक है, यानी इमीडिएट आपको पे करना पड़ेगा। ये कहानी यहाँ पे आ गई। 31 मार्च आ गया, इंटरेस्ट 31 जनवरी का इंटरेस्ट ड्यू हुआ जो आपको 28 फेब तक आपने पे करना था, आपने नहीं पे किया। 31 मार्च आ गया, आपने तब तक के भी पे नहीं किया है। तो what do you think, मैंने इसे करंट दिखाना चाहिए कि नॉन करंट दिखाना चाहिए? ट्राई टू आंसर सभी लोग। चलिए आपके लाइफ का पहला कार्व आउट हम पढ़ रहे हैं। कार्व आउट, मैं कार्व आउट के नाम से इसको पढ़ा रहा हूं, आपको कार्व आउट के नाम से इसको याद नहीं रखना है। अगर आप जीएफआरएस के स्टूडेंट हैं तो आपको याद रखना है, अदरवाइज आपको इसे कार्व आउट के नाम से याद रखने की जरूरत नहीं है। हाँ भाई, ट्राई टू आंसर दिस। और जिस दिन हम Ind AS 115 कंप्लीट करेंगे ना, 115 रेवेन्यू रिकग्निशन, टाइम है अभी उसे, उस दिन के बाद ये जितनी भी कंपनीज है, अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हैं तो ये नाइका, जोमैटो, इन सबको एनालाइज करने की कोशिश कीजिएगा और देखिएगा कि लॉन्ग टर्म से आपको क्या पर्सपेक्टिव लगता है कि कौन सी कंपनी बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकती है, क्यों नाइका इतना ऊपर भागा, क्यों जोमैटो भी भागा, काइंड ऑफ बोल सकते हैं, ठीक है। तो जब हम 115 कर लेंगे उसके बाद में एनालाइज कीजिएगा। तो शेयर मार्केट एनालिसिस भी थोड़ा बहुत आप लोग फंडामेंटल एनालिसिस जरूर सुधरेगा आप लोगों का हमारी क्लास के बाद। हाँ भाई, तो कहना यह है मिलन जी का करंट, सचिन जी का कहना है current because interest is not paid so the loan is payable on demand. बहुत बढ़िया, वेरी गुड, ये करंट हो जाना चाहिए, ये करंट हो जाना चाहिए, ठीक है। अब आगे की कहानी समझिए कि क्या हो रहा है। सपोज कीजिए BOD approval of financial statements की डेट है 30 जून 2021, 30 जून 2021, लेट्स अज्यूम, ठीक है। अब हुआ क्या, 30 जून 2021 के पहले 30 अप्रैल हमने ये इंटरेस्ट पे कर दिया और बैंक से अप्रूवल ले लिया फॉर कंडोनेशन, ठीक है, कि हाँ भाई गलती हो गई, लोन रीपेबल ऑन डिमांड मत कीजिए। बैंक ने बोला हाँ चलो ठीक है। ये तो इंडिया में होता है, ये तो इंडिया में होता है, पर ये हमने कब किया, 30 अप्रैल 2021, बैलेंस शीट डेट के बाद, पर बीओडी अप्रूवल के पहले। Events occurring after the balance sheet date accounting standards में हुआ करता था, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 4, है ना, थोड़ा बहुत उसको दिमाग में रखिए। अब हुआ क्या, 31 मार्च तक के तो हम लोगों ने पे नहीं किया था, लोन रीपेबल ऑन डिमांड था। 30 अप्रैल को हमने इंटरेस्ट पे कर दिया और बैंक को बोला सर थोड़ा बहुत हो गया, पैसे नहीं थे उस समय, नहीं पे कर पाए। बैंक ने बोला हाँ चलो ठीक है, चलता है, होता है। बैंक ने कंडोनेशन दे दिया। अब आप मुझे बताइए, क्या अब भी आपने 31 मार्च को, 31 मार्च को, 30 अप्रैल को नहीं, 31 मार्च को लोन करंट दिखाना चाहिए कि नॉन करंट दिखाना चाहिए? सोच समझ के आंसर कीजिए। मैं सिर्फ आपको पूछ रहा हूं, इसका आंसर तो मैं बताऊंगा, कंसेप्ट भी मैं बताऊंगा, आप सिर्फ गेस कर रहे हैं इसका आंसर। आपकी आज तक की अंडरस्टैंडिंग पे आप गेस कर रहे हैं आंसर। कंसेप्ट मैं पढ़ाने वाला हूं जो इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इसके बारे में क्या बोलता है, ठीक है, बताइए।
Current because interest is not paid, so payable. हाँ भाई देखिए, मेरे को लाइव 14 लोग दिख रहे हैं, आंसर 2 लोगों के आ रहे हैं, बाकी के लोग आंसर कर नहीं रहे हैं, तो ट्राई टू आंसर दिस, ठीक है। आप आंसर नहीं करेंगे तो यार मज़ा नहीं आएगा, सिर्फ सुनते रहोगे तो ऐसे कैसा चलेगा। Non adjusting event, that's why current. तो मिलिंद जी का कहना है सर ये तो नॉन एडजस्टिंग इवेंट है, तो हमने इसे नॉन करंट ही दिखाना चाहिए। शैशव जी का कहना है कि सर ये करंट ही रहेगा। सचिन जी का कहना है कि सर अब तो ये नॉन करंट हो गया। <clears throat> तो चलिए, आप सब लोगों की अपनी एक अंडरस्टैंडिंग है। कोई इसे बोलेगा सर ये एडजस्टिंग इवेंट है, कोई बोलेगा सर ये नॉन एडजस्टिंग इवेंट है। Events occurring after the balance sheet date concept को आप लोग अपने अपने हिसाब से इंटरप्रेट करते हैं, ठीक है। आईसीएआई ने Ind AS के अंदर यहाँ पे एक चेंज लाया। उन्होंने स्पेसिफिकली लिखा कि अगर डिफॉल्ट हो रहा है फॉर सम रीजन, कोई नॉन करंट वाला लोन रीपेबल ऑन डिमांड हो जाता है, यानी डिफॉल्ट वाला केस, <clears throat> एक्सक्यूज मी, सिर्फ डिफॉल्ट वाला केस, सिर्फ डिफॉल्ट वाला केस, अगर ऐसा हो रहा है बीओडी अप्रूवल के पहले आप उस डिफॉल्ट को रेक्टिफाई कर देते हैं, बीओडी अप्रूवल के पहले आप उस डिफॉल्ट को रेक्टिफाई कर देते हैं, या फिर बैंक आपको बोल देता है कि हम रिपोर्टिंग डेट से 12 महीने तक के पैसे आपसे नहीं मांगेंगे, आपसे डिफॉल्ट हुआ है, ठीक है, <clears throat> डिफॉल्ट बिफोर रिपोर्टिंग डेट, आपसे अगर डिफॉल्ट हुआ है तो, ठीक है, जिसके कारण लोन पेएबल ऑन डिमांड हो जा रहा है, ठीक है, उस डिफॉल्ट के कारण नेचर चेंज हो रहा है, <clears throat> आपने डिफॉल्ट को रेक्टिफाई कर दिया बिफोर बीओडी अप्रूवल, ठीक है, अगर हाँ, मेरी हैंडराइटिंग गंदी है थोड़ा सा समझ लीजिएगा, default rectify before BOD approval, अगर हाँ, और bank <clears throat> approves not to demand within 12 months, यानी बैंक आपके डिफॉल्ट को कंडोन कर दे रही है, ठीक है, before BOD approval, before BOD approval, अगर हाँ तो हम इस लोन को नॉन करंट दिखाएंगे, हम इस लोन को नॉन करंट दिखाएंगे। ये कार्व आउट है, आईएफआरएस के अंदर में ये करंट है, आईएफआरएस में, Ind AS में ये नॉन करंट है, हमें Ind AS पढ़ना है तो हम सिर्फ Ind AS पे फोकस कर रहे हैं, नॉन करंट है, ठीक है। वापस देखिए, आपने डिफॉल्ट किया, डिफॉल्ट के कारण लोन रीपेबल ऑन डिमांड हो गया रिपोर्टिंग डेट के पहले, पर रिपोर्टिंग डेट के बाद बीओडी अप्रूवल के पहले आपने डिफॉल्ट को रेक्टिफाई कर दिया, हाँ, एंड बैंक अप्रूव कर देती है कि हम आपसे ये पैसा विद इन 12 मंथ्स नहीं मांगेंगे, हम आपसे ये पैसा विद इन 12 मंथ्स नहीं मांगेंगे, और ये अप्रूवल बीओडी अप्रूवल के पहले आ चुका है, यानी बीओडी अप्रूवल, बीओडी और फाइनेंशियल स्टेटमेंट अप्रूवल के पहले बैंक ने एक्सेप्ट कर लिया इस बात को, तो हम इस लोन को नॉन करंट बता देंगे। मुद्दा समझ में आया? <clears throat> अगर ये नहीं हुआ है तो फिर ये लोन करंट हो जाएगा, ठीक है। अगर ये रेक्टिफाई नहीं हुआ है, अगर ये रेक्टिफाई नहीं हुआ है, पर रेक्टिफाई नहीं हुआ तो भी बैंक ने आपको बोला है कि हम डिमांड नहीं करेंगे within 12 months from reporting date, within 12 months from reporting date bank ने अप्रूव कर दिया बिफोर बीओडी अप्रूवल, बीओडी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट अप्रूव करने के पहले अगर बैंक ये बात मान जाती है तो भी हम इस लोन को नॉन करंट दिखा सकते हैं कि आपने भले अपना डिफॉल्ट रेक्टिफाई नहीं किया, पर बैंक बोलती है चलो ठीक है आने वाले 12 महीने तो हम पैसे नहीं मांगेंगे आपसे, आने वाले 12 महीने तो नहीं मांगेंगे आपसे, आप टेंशन मत लीजिए, तो भी हम इसे नॉन करंट दिखा देंगे भले ही डिफॉल्ट रेक्टिफाई नहीं हुआ है, ठीक है। Ind AS 10, Ind AS 10 के एंगल से ये पूरी की पूरी बात की जा रही है। सर एक question, this is non adjusting event और एडजस्टिंग इवेंट। मिलन जी का कहना है सर ये एडजस्टिंग है नॉन एडजस्टिंग, इस पर अभी कमेंट नहीं कर रहा हूँ मिलन जी। Ind AS 10 जब हम पढ़ेंगे events occurring after the balance sheet date, तब ये सवाल पूछिएगा, आप खुद इसका आंसर दे देंगे कि एडजस्टिंग या नॉन एडजस्टिंग। स्टैंडर्ड पढ़ा नहीं है, आप अपनी एएस के अंडरस्टैंडिंग से आंसर देंगे जिससे कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है, तो अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे उसको, ठीक है। <clears throat> हाँ, ये क्लास डेली हो रही है, पर अगर ऐसा नहीं है तो फिर ये लोन करंट है। <clears throat> ये वाला टेबल आप लोगों को ध्यान में रखना है, इस टेबल से रिलेटेड दो क्वेश्चन हैं इंस्टीट्यूट के जितना मैं जानता हूं, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब हम कुछ क्वेश्चंस के सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, कुछ क्वेश्चन मैं आप लोगों के सामने ओपन करूंगा, उसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, कोशिश करेंगे। चलिए अब देखिए, मैंने आप लोगों को एक सवाल पूछा था यहां पे और मैंने कहा था बी पे मैं वापस आऊंगा, चलो मुझे याद था। यहां लिखा है थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद हमने बैंक के साथ एग्रीमेंट किया, रोल ओवर एग्रीमेंट का, जिसमें अब ये लोन हमें 5 साल बाद लौटाना है, 5 साल बाद लौटाना है। बी वाला करंट या non current, try to answer, current या नॉन करंट। 9 महीने का बाद पैसे लौटाने थे, थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद बीओडी अप्रूवल के पहले हमने इस लोन को रोल ओवर कर दिया 5 साल के लिए, 5 साल के लिए, करंट या non current, try to answer, try to answer this.
हाँ डेली का टाइम यही रहेगा पारस जी, 7:30। हाँ भाई, अब मिलिंद जी का कहना है सर अब तो ये नॉन करंट हो गया। बाकी के लोग क्या बोलते हैं? 15 लोग हैं यार, एक जन आंसर कर रहा है, बाकी के लोग क्यों नहीं आंसर कर रहे हैं? पारस जी का कहना है सर नॉन करंट हो गया। हेलो दीक्षा जी। शैशव जी का कहना है कि सर अब ये नॉन करंट हो गया। हम्म, चलो नहीं हुआ, करंट ही है। अरे क्यों सर, अभी तो पढ़ा है सर। मैंने क्या कहा, सिर्फ और सिर्फ ये केस कब का है, जब डिफॉल्ट हुआ है। आपसे डिफॉल्ट हुआ है क्या? ये पूरी कहानी कब होगी? जब डिफॉल्ट होगा। आपसे डिफॉल्ट हुआ है क्या, बताइए। देखिए आप एग्जाम में जहाँ गलती कर सकते हैं वहाँ मैं सवाल पूछूँगा। ये क्वेश्चंस में स्टूडेंट्स गलती करते हैं, इस पर्टिकुलर केस में स्टूडेंट गलती करते हैं, इस कंसेप्ट को इसके साथ मिक्स करते हैं। ये डिफॉल्ट वाला केस ही नहीं है। सिर्फ डिफॉल्ट वाले केस में एडजस्टिंग, यानी वो Ind AS 10 वाला जो हम लोगों ने अफेक्ट देखा, ये बीओडी अप्रूवल वाला अफेक्ट हम तभी लेते हैं डिफॉल्ट वाले केस में। अगर डिफॉल्ट वाला केस नहीं है तो फिर हम ये सब सारी की सारी मेहनत नहीं करते, करंट ही रहेगा, नॉन करंट नहीं होगा। समझ में आ रहा है? <clears throat> Milind ji, Paras ji, Shaishav ji, I hope it is clear. बाकी के लोग भी जिन्होंने आंसर नहीं किया, ठीक है, तो यहाँ डिफॉल्ट था ही नहीं। चलिए डिफॉल्ट वाले क्वेश्चंस देखते हैं। चलो, दिसंबर 2001, entity entered into loan agreement with the bank. The loan is repayable in 3 equal installments from December 2005. 4 साल बाद से ये लोन रिपेबल है, ठीक है। One of the loan covenant is that equivalent loan amount is to be contributed by promoters up to 24th March 2002. 24th March 2002 तक promoters को उतना का उतना अमाउंट लाना पड़ेगा जितने का लोन है, ठीक है। Failing with the loan becomes repayable on demand. अगर आपने नहीं लाया प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन तो ये लोन पेबल ऑन डिमांड हो जाएगा। 24th March entity has not been able to bring the promoters contribution. 24th March तक के आप प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन नहीं ला पाए। लोन दिसंबर 2001 को लिया गया था, मार्च 2002 तक आप प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन नहीं ले पाए। 31 मार्च 2002 हमारा बैलेंस शीट डेट का ईयर एंड है।
मुझे बताइए ये लोन करंट है या नॉन करंट? आगे मैंने नहीं पढ़ा, आपने भी नहीं पढ़ा, मैंने भी नहीं पढ़ा, सिर्फ जितना हमने पढ़ा है उतने से आपको क्या लग रहा है ये लोन करंट है या नॉन करंट? सी या N C, try to answer the question. Priyanka ji आपके जो आंसर्स आ रहे हैं, इससे पहले भी आपने आंसर दिया, आप बहुत पीछे आंसर कर रहे हैं या ऐसा कुछ तो भी है? आपका वीडियो मेरे साथ लाइव नहीं चल रहा है क्या? तो मिलिंद जी का कहना है सर ही करंट हो गया है ना। चलो आगे पढ़ते हैं एक बार, ठीक है। ट्वेंटी फिफ्थ मार्च डिफॉल्ट हो गया हमसे। Twenty fifth March you approach the bank and obtained a grace period. आपको ग्रेस पीरियड मिला है 30 जून 2002 तक का टू गेट प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन। आपको प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन 30 जून 2002 तक लेके आ जाना है, ठीक है। The bank can not demand the payment immediately during grace period, यानी बैंक 30 जून 2002 तक के तो आपसे पैसे नहीं मांगेगी, पर 30 जून 2002 तक आपने प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन नहीं लाया तो फिर पैसे मांग लेगी, ठीक है। थर्टी फर्स्ट मार्च को इस लोन को आप करंट क्लासीफाई करेंगे या नॉन करंट क्लासीफाई करेंगे? सोच समझ के आंसर कीजिएगा। यहाँ पे क्या चल रहा है, लोन रिपेबल ऑन डिमांड हो गया करंट। अब यहाँ पे नीचे क्या लिखा गया है, बैंक ने आपको बोला देखो प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन 30 जून 2002 तक लेके आ जाओ, अगर लेके आ गए तो हम पैसे नहीं मांगेंगे आपसे, पर अगर नहीं लेके आए तो 30 जून 2002 के बाद चुपचाप पैसे दे देना। थर्टी फर्स्ट मार्च ईयर एंड है, क्वेश्चन ने कुछ नहीं बोला कि आपने प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन लाया है कि नहीं लाया है। हमें दोनों एंगल से आंसर करना है। पहला पॉइंट, बीओडी का अप्रूवल डेट यहाँ पे नहीं दिया है, let's assume BAD, BOD approval date to be thirty first May. Thirty first May को हम बीओडी अप्रूवल डेट मान लेते हैं, और मान लो कि थर्टी फर्स्ट मई तक आपने प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन नहीं लाया, डीम कर रहे हैं, अज्यूम कर रहे हैं कि क्वेश्चन में नहीं लिखा है, हमको नहीं पता हम लाए कि नहीं लाए, तो दोनों एंगल से आंसर करेंगे। थर्टी फर्स्ट मई तक के हमने प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन नहीं लाया, लोन करंट है या नॉन करंट है? बैंक ने बोला है 30 जून तक आप प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन लेके आ जाइए, ठीक है। मैं आपको लिख के दे देता हूं, 4 जून को आप प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन लेके भी आ गए। चलो थर्टी फर्स्ट मई बीओडी अप्रूवल का डेट है, 4 जून को आप प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन लेके आ गए। बैंक ने आपको बोला 30 जून तक आप प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन लेके आ जाइए, अगर आप लेके आ जाते हैं तो फिर हम आपसे पैसे नहीं मांगेंगे, पर अगर नहीं लाते हैं तो 30 जून के बाद में हमारा पूरा का पूरा लोन हमें लौटा देना, ठीक है। थर्टी फर्स्ट मई बीओडी अप्रूवल का डेट है, तब तक के आप प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन नहीं लेके आए हैं, करंट या नॉन करंट। <clears throat> तो पारस जी का कहना है नॉन करंट, सचिन जी का कहना है नॉन करंट, प्रियंका जी का कहना है नॉन करंट। आइए टेबल पे आते हैं। पहला, क्या हमसे डिफॉल्ट हुआ? हाँ। क्या लोन रिपेबल ऑन डिमांड हो गया?
हाँ, क्या हमने डिफॉल्ट को रेक्टिफाई कर दिया बिफोर अप्रूवल, यस और नो? तीसरे वाले का आंसर कीजिए, यस और नो, कि वाई या एन लिख दीजिए, that is more than sufficient for me. Default rectified before BOD approval, क्या आपने डिफॉल्ट को रेक्टिफाई कर दिया? क्या आपने डिफॉल्ट को रेक्टिफाई कर दिया? मैंने आपको कहा थर्टी फर्स्ट मई बीओडी अप्रूवल का डेट है, चार जून को प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन आ गया। क्या आपने डिफॉल्ट रेक्टिफाई कर दिया बिफोर बीओडी अप्रूवल? बताइए मुझे, यस या no. Try to answer this particular point, yes या नो। तो प्रियंका जी का कहना है कि नहीं सर, नहीं हुआ रेक्टिफाई। अरे बाकी के लोग क्या बोल रहे हैं? <clears throat> एक जन आंसर करेगा, बाकी के लोग आंसर नहीं करेंगे तो कैसा चलेगा यार? एग्जाम में कैसे आंसर करोगे ऐसे? ठीक है, नहीं किया ना तो नो के साथ आगे बढ़ते हैं, नो के साथ आगे बढ़ रहे हैं। अब आगे देखिए, बीओडी ने अप्रूव कर दिया not to demand within twelve months from reporting date. क्या बैंक ने ऐसा अप्रूव कर दिया कि ठीक है रिपोर्टिंग डेट से बारह महीने तक हम आपसे पैसे नहीं मांगेंगे? यस या नो? हाँ, क्या बैंक ये बोल रही है आपको कि हाँ चलो ठीक है, आपने रेक्टिफाई नहीं किया ना बीओडी अप्रूवल तक, हम आपसे ये पैसे रिपोर्टिंग डेट थर्टी फर्स्ट मार्च से बारह महीने तक के नहीं मांगने वाले हैं। क्वेश्चन मैंने पूरा आपके सामने पढ़ा था, आप मुझे बताइए इसका पॉइंट अब क्या हो रहा है, यस या नो? क्या बैंक ने अप्रूव कर दिया है? चलो ठीक है, आपने रेक्टिफाई किया नहीं किया कोई बात नहीं, हम आपसे एटलीस्ट बारह महीने तक के तो ये पैसे नहीं मांगने वाले हैं। हाँ, इसका आंसर यस या नो? तो ये भी नो है ना, ये भी नो है। करंट, अरे क्यों नॉन करंट बोल रहे हो? अरे नॉन करंट तो तब होगा जब आप रेक्टिफाई कर दोगे, आपने रेक्टिफाई किया ही नहीं। आप पहले रेक्टिफाई तो करो यार, रेक्टिफाई करने पे नॉन करंट होता है, रेक्टिफाई जब तक नहीं किया तब तक करंट ही है। तो प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन जब तक नहीं आएगा तब तक करंट ही है। मुद्दा समझ गए? चलो, तो नॉर्मल आंसर में ये लोन को मैं करंट बोल दूंगा, समझ गए? क्लियर है? चलो इसे दूसरे एंगल से देखते हैं। मैं तीस मई को प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन लेके आ गया था, मैं तीस मई को प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन लेके आ गया था, तीस मई को, करंट या नॉन करंट बोलो? मैं तीस मई को प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन लेके आ गया था, करंट या नॉन करंट? देखिए इस क्वेश्चन को हमें चार से पांच एंगल्स में पढ़ना है, ठीक है। इंस्टीट्यूट का इस क्वेश्चन से एक एंगल से है, मैं आपको चार से पांच एंगल से ये क्वेश्चन पूछने वाला हूं, आपको हर एंगल से आंसर करना है, तब जाके कंसेप्ट में पूरी क्लैरिटी आएगी। ये चार्ट मैंने बहुत डिटेल में बनाया है, यानी हर क्वेश्चन में ये चार्ट को आप लगा दीजिए, आपका आंसर एकदम सही आएगा। हाँ भाई, अब नॉन करंट, प्रियंका जी का कहना है नॉन करंट, मिलिंद जी का कहना है नॉन करंट, पारस जी का कहना है नॉन करंट, शाबाश, ऐसे में नॉन करंट हो जाएगा। क्लियर? ठीक है, चलो एक और एंगल देखते हैं। बैंक बोलती है हम आपसे तीस जून दो हज़ार तीन तक के पैसे नहीं मांगेंगे।
30 जून 2003 कर दिया मैंने, एक साल आगे बढ़ा दिया। चलो हम बैंक नहीं लाएंगे, आप प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन 30 जून 2003 तक ला दो, तब तक हम आपसे पैसे नहीं मांगेंगे। बीओडी अप्रूवल डेट तक के हमने प्रमोटर कंट्रीब्यूशन नहीं लाया है, बीओडी अप्रूवल तक के हमने नहीं लाया है। 31 मई बीओडी अप्रूवल की डेट थी, बीओडी अप्रूवल डेट तक के हमने ये पैसा नहीं लाया है। बैंक ने बोला है 30 जून 2003 तक आप ये पैसे लेके आ जाओ, प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन लेके आ जाओ, तब तक हम ये पैसे आपसे डिमांड नहीं करेंगे। हमने नहीं लाया तीस मई दो हजार, इकतीस मई दो हजार दो तक, इकतीस मई दो हजार दो तक, ठीक है। करंट या नॉन करंट, सोच समझ के आंसर कीजिए प्लीज, सोच समझ के आंसर कीजिए। क्या लग रहा है आप लोगों को, करंट या नॉन करंट, बताइए। शाबाश, बहुत बढ़िया, नॉन करंट है ना। देख लो, लोन पेबल ऑन डिमांड है, हाँ। आपने रेक्टिफाई किया क्या? नहीं। बैंक अप्रूव कर दिया कि 12 महीने तक हम आपसे पैसे नहीं मांगेंगे, हाँ हाँ, करंट। मुद्दा क्लियर है, शाबाश, बहुत बढ़िया, सभी लोगों का आंसर सेम था तो वेरी गुड। अब बी पे आते हैं, तो हमने ए को 3 एंगल से पढ़ लिया, ठीक है। अब हम बी पे आ रहे हैं, ओरिजिनल क्वेश्चन पे रहेंगे हम। चलिए, assume that in anticipation that it will not be able to get promoters contribution. हमको तो पता था कि हम प्रमोटर कंट्रीब्यूशन नहीं ला पाएंगे, हम फेब में ही बैंक के पास चले गए, फेब में कि हमें एक्सटेंशन दीजिए, फेब में ही बैंक के पास चले गए कि हमें एक्सटेंशन दीजिए, हम ला देंगे प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन। बैंक ने बोला चलो ठीक है, 30 जून 2002 तक के लेके आ जाओ, 30 जून 2002 तक के लेके आ जाओ, अगर नहीं लाते हो तो फिर हम आपसे लोन रिपेबल ऑन डिमांड कर देंगे, हम आपसे लोन रिपेबल ऑन डिमांड कर देंगे। समझ गए क्वेश्चन? फेब में ही हम बैंक के पास चले गए कि हम प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन 24 मई तक नहीं ला सकते। बैंक ने बोला ठीक है, आप 30 जून तक के लेके आ जाइए, अगर 30 जून तक नहीं लाते तो फिर लोन रिपेबल ऑन डिमांड हो जाएगा। 31 मई बीओडी अप्रूवल का डेट था, 31 मई तक के तो प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन नहीं लाया था, 31 मई तक प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन नहीं लाया था। सोच समझ के आंसर कीजिए, करंट या नॉन करंट। सोच समझ के आंसर कीजिए, करंट या नॉन करंट। अरे पारस जी करंट किसके लिए लिखे? अरे पारस जी नॉन करंट होगा ना पिछला वाला। देखो ना, बैंक ने 30 जून 2003 तक का टाइम दे दिया था, मैंने आपको बोला ना, है ना, तब नॉन करंट था। अब इसके बारे में बात कीजिए, अगले वाले के बारे में। Current since there is no default. अरे डिफॉल्ट नहीं है तो करंट क्यों है रितेश जी? डिफॉल्ट नहीं है तो लोन तो नॉर्मल वाला केस है ना, तब तो नॉन करंट बोलिए, तब तो आप गड़बड़ कर रहे हैं आंसर करने में, है ना। <clears throat> ये डिफॉल्ट का केस नहीं है तो 2005 तक का टाइम तो आपके पास वैसे भी है।
है ना, नॉन करंट। मिलिंद जी का कहना है कि करंट है, है ना, नॉन करंट हो जाएगा। ये डिफॉल्ट वाला केस नहीं है, क्लियर है। जब तक डिफॉल्ट नहीं होता तब तक के तो लोन 2005 तक का है ही मेरा, तब तक का तो लोन 2005 तक का है ही, तो ऐसे में नॉन करंट होना चाहिए, ठीक है, ऐसे में नॉन करंट होना चाहिए। नहीं ना, करंट नहीं होगा, करंट नहीं होगा, ठीक है। आप कैसा पढ़ रहे हैं कि मेरे को तो अभी जून 2002 तक के पैसा लौटाना है, आप इसको ऐसा पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं पढ़ना है इसको, ऐसा नहीं पढ़ना है इसको। आपने डिफॉल्ट किया ही नहीं, मतलब लोन नॉर्मल टर्म्स पे चल रहा है, दिसंबर 2005 तक के लोन है, मेरे को प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन लाना है, मैं ला दूंगा। डिफॉल्ट होगा तब जाके आगे की कहानी देखेंगे, जब तक डिफॉल्ट नहीं होता तब तक तो नॉर्मल टर्म्स पे ही है क्वेश्चन। डिफॉल्ट जब तक नहीं होता तब तक तो नॉर्मल टर्म्स पे ही है, दिसंबर 2005 तक का टाइम है मेरे पास लोन रिपेमेंट के लिए, तो करंट नहीं होगा, नॉन करंट रहेगा ऐसे में, ठीक है। <clears throat> आप लोग पकड़ रहे हैं डेट 30 जून 2002 की, सर 30 जून 2002 को ये पेएबल ऑन डिमांड हो जाएगा। अरे पेएबल ऑन डिमांड तब होगा जब प्रमोटर्स कंट्रीब्यूशन नहीं आएगा, समझ गए। अब 31 मई तक नहीं आया ऐसा कोई लेना देना नहीं है हमको, डिफॉल्ट हमसे हुआ नहीं है, पहली बात। नॉर्मल टर्म्स में ये क्वेश्चन, अ, का लोन 2005 तक का है, 2005 तक हमको पैसा नहीं लौटाना है, बराबर है। तो नॉर्मल टर्म में जब तक डिफॉल्ट नहीं होता तब तक के तो ये लोन नॉर्मल लोन है जो 2005 तक के मेरे को लौटाना है। प्रमोटर कंट्रीब्यूशन के लिए एक्स्ट्रा टाइम मिला है मेरे को बस, ठीक है। तो ऐसे में नॉन करंट होगा, ऐसे में इसको करंट नहीं बोलेंगे। प्रियंका जी, मिलन जी, समझ में आ रहा है? <clears throat> बड़े कुछ भी डाउट है, कोई भी सवाल आप लोगों के दिमाग में है, आप लोग पूछ सकते हैं, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन जितने ज़्यादा पूछेंगे उतना कंसेप्ट आप लोगों का क्लियर होगा। हम टेस्ट योर नॉलेज पे जा रहे हैं, पेज नंबर 2.64, क्वेश्चन नंबर 2, ठीक है। चलो, December two X X one, entity entered into a loan agreement. The loan is repayable in equal installments up to December two X X five. ये तो सेम ही है क्वेश्चन मेरे हिसाब से, हाँ ये सेम है, इसे काट देते हैं अपन, ये नहीं पढ़ेंगे अपन, 3 वाला पढ़ेंगे अपन, 3 वाला। Company A has taken a long term loan from company B, ठीक है। In the month of December two zero X one there is a breach of material provision. आपने एक प्रोविजन का ब्रीच कर दिया, ठीक है। As a consequence loan is payable on demand on thirty first March 2002, loan repayable on demand हो गया। मई 2002 आपने नेगोशिएशन किया विद कंपनी से not to demand the payment for breach. आपने उनको बोला भाई मत डिमांड करो हमसे, ब्रीच हुआ है हमसे, हम मानते हैं, हम मई में गए उनके पास, ठीक है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अप्रूव हुए हैं जून 2002 में, The financial statement were approved in the month of June 2002. <clears throat> जुलाई में both companies entered into an agreement for payment will not, not be demanded immediately as a consequence of breach. जुलाई में, जुलाई में एग्रीमेंट हुआ है कि हम आपसे पैसे नहीं मांगेंगे as a consequence of breach. ठीक है, हाँ भाई, जुलाई में तो करंट या नॉन करंट। तो दिसंबर में ब्रीच हुआ, दिसंबर में ब्रीच हुआ, मई में हम सामने वाले के पास गए कि भाई पैसे मत मांगो हमसे। जून में हमने अप्रूव कर दिया फाइनेंशियल स्टेटमेंट को, जुलाई में सामने वाले ने अप्रूव किया, चलो ठीक है हम आपसे पैसे नहीं मांगेंगे। करंट या नॉन करंट? तो रितेश जी का कहना है कि करंट है। हाँ भाई, बाकी के लोगों का क्या कहना है? <clears throat> और कुछ है क्या इसमें? नहीं। तो प्रियंका जी का भी कहना है कि ये करंट है। हाँ, ये करंट होना चाहिए। चलिए इंस्टीट्यूट का आंसर देख लेते हैं। 1 2 3, हम्म, करंट, करेक्ट। चलो बढ़िया, एक नंबर आंसर था आप लोगों का, एकदम सही आंसर दिया आप लोगों ने। लास्ट एक पॉइंट पूछ लेता हूँ। सपोज कीजिए कि ये जो एग्रीमेंट हुआ था ये जून में ही हो गया था, ये जून में ही हो गया था। अगर ये जून में ही हो गया होता तो क्या होता? अगर ये जून में ही हो गया होता तो क्या होता? ठीक है, तो बहुत बढ़िया, आप सभी लोगों ने करंट बोला है। पर अगर ये एग्रीमेंट जून में ही हो गया होता, यानी सामने वाले ने बोल दिया कि चलो हम नहीं देते पैसे, तो फिर आप क्या करते? हाँ, तो रितेश जी का कहना है कि सर ऐसे में नॉन करंट हो जाता। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। कोई और क्वेश्चन रह गया है क्या? मैं एक बार देख लेता हूँ। नहीं, तो चलिए ये था हमारा करंट नॉन करंट बाइफर्केशन वाली कहानी। ठीक है, बहुत बढ़िया। किसी को भी कुछ पूछना है तो पूछ लीजिए। मैं एक बार वापस से आप लोगों के सामने करंट नॉन करंट बाइफर्केशन बता देता हूँ। एसेट के एंगल से चार चीज़ें देखना है। एक, जिस दिन वो एसेट मेरे बुक्स में आया उस दिन से अगर ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर वो पैसा आ जाएगा तो current, otherwise non current. Reporting date से 12 महीने के अंदर अगर वो पैसा रियलाइज हो जाएगा या एसेट का, तो फिर करंट, नहीं तो otherwise non current. Finish goods are always current, cash and cash equivalent are always current. However cash and cash equivalent पे रेस्ट्रिक्शन है, कि वो किसी लाइबिलिटी के अगेंस्ट में सेटल नहीं किया जा सकता 12 मंथ्स फ्रॉम रिपोर्टिंग डेट, तो फिर non current, otherwise current, otherwise current, ठीक है। लाइबिलिटी साइड चार पॉइंट्स। पहला, expects to be settled within operating cycle, ठीक है, जिस दिन वो लाइबिलिटी मेरे बुक्स में आई उससे ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर करंट, अदरवाइज नॉन करंट। दूसरा, आ, अगर मैं रिपोर्टिंग डेट से 12 महीने के अंदर सेटल कर दूंगा तो current, otherwise non current. Finish good से रिलेटेड यानी ट्रेडेबल गुड से रिलेटेड लाइबिलिटीज जो भी होती है, बैंक ओडी, डेरिवेटिव जो भी आप बोल रहे हैं, करंट, अदरवाइज नॉन करंट। आखिरी वाला, अगर मेरे पास डेफर करने का राइट है, अगर मेरे पास डेफर करने का राइट है beyond 12 months from reporting date और ये राइट अनकंडीशनल है, कोई कंडीशन लगी हुई नहीं है, तो नॉन करंट, तो non current, otherwise current, otherwise current. तो security deposits and cancellable clause, cancellation clause वाले जो सिक्योरिटी डिपॉजिट्स होते हैं वो हमेशा करंट होते हैं, ये हम लोगों को ध्यान में रखना है, ठीक है। फ्लो चार्ट फिर से सो that retention अच्छा रहे। चलिए फ्लो चार्ट में हमने क्या बोला कि अगर आपसे डिफॉल्ट हुआ है, डिफॉल्ट हुआ है, ठीक है, और डिफॉल्ट के कारण लोन रिपेबल ऑन डिमांड हो गया है, तो फिर क्या करना है, क्या हम रिपोर्टिंग डेट के बाद बीओडी अप्रूवल के पहले या बीओडी अप्रूवल के पहले तक हम इस डिफॉल्ट को रेक्टिफाई कर दे रहे हैं? अगर रेक्टिफाई कर दे रहे हैं एंड बैंक बोलती है चलो ठीक है हम आपकी गलती माफ कर रहे हैं, हम आपकी गलती माफ कर रहे हैं, तो लोन को नॉन करंट दिखाया जाएगा, पर ये माफी बीओडी अप्रूवल के पहले मिल जानी चाहिए, ठीक है। अब मैंने यहाँ बैंक लिखा है, हमारे पिछले क्वेश्चन में वो कंपनी बी थी। अगर हमसे डिफॉल्ट रेक्टिफाई नहीं होता है पर फिर भी बीओडी अप्रूवल के पहले बैंक बोलता है चलो ठीक है आने वाले 12 मंथ्स फ्रॉम रिपोर्टिंग डेट हम आपसे पैसे नहीं मांगेंगे, आने वाले 12 मंथ फ्रॉम रिपोर्टिंग डेट हम आपसे पैसे नहीं मांगेंगे, ठीक है, तो ऐसे केस में भी ये लोन, लोन नॉन करंट हो जाएगा। हाउएवर अगर इन दोनों में से कुछ भी नहीं हो रहा है तो फिर ये लोन को हम लोग करंट बोल देंगे, ठीक है, बस ये कहानी है। तो आज हम इतना ही पढ़ेंगे। अभी भी हमारा Ind AS 1 यानी शेड्यूल 3 जो है वो पूरे तरीके से कंप्लीट नहीं हुआ है। एक क्लॉज इसके अंदर और बचा है, एक statement of other comprehensive income करके होता है, वो अभी भी बचा हुआ है, उससे हम लोग कल आगे बढ़ेंगे। आज कुछ भी डाउट है तो आप लोग पूछ सकते हैं। यूट्यूब पे हमारा लास्ट डेमो लेक्चर था, कल से हमारी क्लास टीचमेंट के अंदर में होगी, ठीक है। परचेस लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, ठीक है। कुछ भी पूछना है पूछ सकते हैं आप लोग, जो भी डाउट्स है पूछ लीजिए। और सेशन पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिएगा, वो तो रहता ही है। और किसी ने भी चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके रखिए, तो नोटिफिकेशन आते रहेंगे हमारे अपकमिंग, uh, सेशंस के। सर ये डिफ़ॉल्ट वाली बात इस Ind AS में है? हाँ इसी Ind AS में है सचिन जी, ठीक है, Ind AS 1 में है ये, पर ये कॉमन है। अब आप कोई भी Ind AS में जाइए ये फ्लो चार्ट यही रहेगा, एज it is रहेगा।
टेलीग्राम लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। मेरा WhatsApp number eight six double zero three six four one eight five है, ठीक है, ये व्हाट्सअप नंबर रहेगा और टेलीग्राम लिंक तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। धन्यवाद एग्जाम जी। तो चलिए, किसी और के कोई और डाउट मुझे दिख नहीं रहे हैं, हम स्ट्रीमिंग एंड करते हैं फिर यहीं पे।